नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद। बहुत तहे दिल से स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और मैं Chandni Mahendras जो है हम सब की तरफ से जो है बहुत बहुत शुभकामनाएं। कल जितने भी लोगों ने एग्जामिनेशन दिया हो, I hope सबका एग्जामिनेशन जो है वो बहुत बढ़िया गया होगा। अगर एग्जामिनेशन में कोई भी दिक्कत आ गई है कि मुझे कोई पर्टिकुलर सेक्शन नहीं बना है, तो मैं बता दूं कि कल आईबीपीएस क्लर्क का एग्जामिनेशन था, ठीक है। तो अगर कोई भी इशू आ गया है कि कल जो है पेपर में कुछ भी दिक्कत हुई हो, मुझे रीजनिंग नहीं बना, इंग्लिश का सेक्शन नहीं बना, मैथ्स का सेक्शन नहीं बना, तो बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर हम बात करें तो बहुत सारे एग्जामिनेशन जो है क्या है लाइंड अप है। आप स्ट्रैटेजी समझ गए होगे कि कहाँ कहाँ पे इशू आ रहा है, कितनी स्पीड मेंटेन करने में मुझे प्रॉब्लम आ रही है, कौन-कौन से सेक्शंस में जो है दिक्कत, अ, जो है वो देखने को मिल रही है। तो बिल्कुल अगले एग्जामिनेशन से उन सारी की सारी कमियों को क्या करना है, ओवरकम करते हुए बढ़िया से एग्जामिनेशन देना है। और जितने लोगों का एग्जामिनेशन कल अच्छा गया है बहुत, तो वो लोग जो है मेंस की तैयारी की तरफ बिल्कुल आगे लग जाएं। बाकी एसएससी रेलवे की एग्जामिनेशन भी लाइंड अप है, तो उसी को देखते हुए जो है आज हम Top 75 Questions की सीरीज लेकर आए हैं। तो शुरुआत करते हैं हमारे आज के हैशटैग से जो है I can I will and yes you can you will. और आज है संडे, तो बहुत सारे लोग जो है वीकेंड मना रहे होंगे। भाई very good morning to all of you. बता दो जल्दी से कि वॉइस ऑडिबल है, वीडियो क्लियर है कि नहीं, is everything is okay, all set. तो सब लोग जो है बिल्कुल रेडी हो गए हो एमसीक्यूज के लिए। तो हमें 75 जो है टॉप के एमसीक्यूज जो एसएससी, बैंकिंग के और रेलवे के एग्जामिनेशन के लिए हमारे इंपॉर्टेंट रहेंगे, वो हम आज डिस्कस करने वाले हैं, जो इतने समय से न्यूज में बने हुए हैं और इतनी सारी ऑर्गेनाइजेशंस, इतनी सारी मीटिंग्स, इतनी सारी बुक्स जो न्यूज में बनी हुई है, तो हमें सबको कवर करना है। आप जो है बहुत समय से मेरे साथ जुड़े हुए हो, तो I hope सबके जो है कम से कम 70 प्लस क्वेश्चंस तो सही होंगे ही होंगे। मैं पूरे 75 नहीं कहती, एक आध क्या हो सकता है मिस हो सकता है बीच में, अगर एक आध क्लास मिस करनी गई होगी, लेकिन फिर भी जो है 70 प्लस जो है सबके सही होने चाहिए। तो बता दो जल्दी से कि सब लोग रेडी हो कि नहीं, येस और नो, फटाफट बता दो। तो हमारे साथ जो है बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं, ठीक है। पिंकू सर जो है जुड़ चुके थे, Rekha ma'am, Akshay sir very good morning, Govind sir जुड़ चुके हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं निधि मैम, मुरारी कुमार, शाहीन, तो भाई जितने भी नए लोग जुड़ चुके हैं फटाफट सब लोग क्या कर दो, सेशन को जहां जहां पर भी आप जुड़े हुए हो सेशन को क्या करते जाना है, शेयर करते जाना है सेशन को जल्दी जल्दी। तो सबसे पहले जो है सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं, सब लोग जो है रेडी हो गए हो। ओके, आस्था द राइडर जुड़ चुके हैं हमारे साथ, Abhishek sir is here, Praveen sir very good morning to all of you, Kritika जुड़ चुकी हैं, चेतन सक्सेना, सूरज सर, गोविंद सर जो है जुड़ चुके हैं, विक्रम कुमार, विष्णु रावत, सब लोग जो है रेडी हो चुके हैं। पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, सब लोग अपने स्कोर जो है वो काउंट करते जाओगे, कितना गलत हो रहा है, कितना सही हो रहा है, ठीक है। मैं जो है पच्चीस पच्चीस क्वेश्चंस करके जो पूछती जाऊंगी कि कितना सही हुआ अभी तक, कितना गलत हुआ है। पहला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, उसके लिए मैं आप, अपने आप को अंतर्ध्यान कर लेती हूँ, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, Where is the headquarter of the Bank for International Settlement located? Bank of International Settlement का मुख्यालय कहां पर स्थित है? आपको बताना है कि BIS, B I S, Bank for International Settlement का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है। तो ये एक जो है इंटरनेशनल बैंक की तरह काम करता है जो बेसिल के नियम बनाता है, बेसिल के अकॉर्ड बनाता है। तो बैंकिंग में पढ़ा होगा बहुत सारे लोगों ने, बेसिल के नियम बनाए जाते हैं, बेसिल के अकॉर्ड बनाए जाते हैं। तो बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट का मुख्यालय कहां पर स्थित है? ऑप्शन है Madrid Spain, Brussels Belgium, Singapore या फिर Basel Switzerland. Bank of International Settlement का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है? भाई बहुत बढ़िया आंसर आ गया है। कहां पर लोकेटेड है? बेसिल स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। क्या बेसिल स्विट्जरलैंड की कैपिटल है? नहीं। स्विट्जरलैंड की कैपिटल क्या है? बर्न है। करेंसी क्या है? स्विस फ्रैंक है। ठीक है, बेसिल सिर्फ एक जगह का नाम है जो स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है, जहां पर बेसिल के नियम बनाए जाते हैं जिसमें बैंकों को कुछ पूंजी हमेशा अपने पास क्या करके रखनी होती है, रिजर्व करके रखनी होती है, जिससे क्राइसिस भरी सिचुएशन में क्या किया जा सके, बचा जा सके। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। भाई बहुत बढ़िया, सबने सही आंसर दिया है, very good very good very good everyone. Answer रहेगा D, Basel Switzerland. Second question आ रहा है स्क्रीन पर, Panchet dam is located in which Indian state? Panchet बांध जो है किस भारतीय राज्य में स्थित है? पांचेत डैम बताना है आपको, न्यूज में बना रहता है, कहां पर लोकेटेड है? ऑप्शन है सिक्किम, पंजाब, झारखंड की केरला। ठीक है, डैम्स में से क्वेश्चन, थर्मल पावर प्लांट्स में से क्वेश्चन आना ये तय है। पांचेत डैम जो है किस भारतीय राज्य में स्थित है, जल्दी से बता दो। पांचेत डैम जो है किस इंडियन स्टेट में लोकेटेड है? ऑप्शन है सिक्किम, पंजाब, झारखंड की केरला। भाई बहुत बढ़िया आंसर आ गया अभिषेक सर का। कहाँ पर लोकेटेड है? झारखंड में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? झारखंड में लोकेटेड है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, Mundra thermal power station is located in which Indian state? Mundra thermal power station Bharat के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है गुजरात, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश और हरियाणा। फटाफट आंसर देना है और अगर नहीं बन रहा है तो क्या करते जाना है, स्किप। जबरदस्ती आंसर नहीं देना है, ठीक है ना। क्या करते जाएंगे, स्किप। एग्जाम में भी यही स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए, एक बार आंखों के सामने से क्वेश्चन गुजरा, दूसरी बार पढ़ा, अगर नहीं समझ में आ रहा है, नहीं बन रहा आंसर, तो क्या कर देना है, स्किप कर देना है, ठीक है। जबरदस्ती आंसर वहां पे भी नहीं करना है। मुंद्रा थर्मल पावर स्टेशन जो है किस भारतीय राज्य में स्थित है? बिल्कुल जो है सही आंसर आ चुका है भाई। कहां पर लोकेटेड है? गुजरात में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? गुजरात में। काकरापार हो गया, मुंद्रा हो गया, ये सब कहां पर है? गुजरात में लोकेटेड है। Fourth question, Moatsu is a festival celebrated by the people of. Moatsu जो है वो कौन से राज्य के द्वारा जो है मनाया जाता है लोगों के द्वारा? ये एक त्योहार है जो कौन से राज्य के लोग जो है सेलिब्रेट करते हैं। तो मैंने हमेशा ही कहा है कि फेस्टिवल्स में से क्वेश्चन आएगा, ट्राइब्स में से क्वेश्चन आएगा, आदिवासी समूह में से क्वेश्चन आएगा।
Moatsu is a festival celebrated by the people of. Moatsu जो है एक त्योहार है, किस राज्य के लोगों के द्वारा मनाया जाता है? जल्दी से ऑप्शन बता, ऑप्शन देख लेते हैं, मणिपुर, नागालैंड, तेलंगाना या फिर गोवा। तो जहाँ पे भी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स रहते हैं वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, लेकिन मोत्सु जो है वो फेस्टिवल है कहाँ का? बिल्कुल सही आंसर आने लग गया भाई, बहुत सारे लोग जो है कंफ्यूज हैं, ठीक है ना। यस ओके, जनार्दन सर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मोत्सु जो है फेस्टिवल मनाया जाता है कहाँ के लोगों के द्वारा भाई? नागालैंड के द्वारा, नागालैंड के द्वारा। बहुत बढ़िया। नागालैंड में और कौन सा फेस्टिवल भी चल रहा है अभी? हॉर्नबिल फेस्टिवल भी चल रहा है। कौन सा फेस्टिवल भी चल रहा है भाई? हॉर्नबिल फेस्टिवल भी चल रहा है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। Dharani web portal has been launched by which state for land and property registrations? Dharani web portal किस राज्य द्वारा भूमि और संपत्ति पंजीकरण के लिए शुरू किया गया है? तो धरणी पोर्टल जो है कहाँ की राज्य ने जो है इसे स्टार्ट किया है, जिसमें भूमि और संपत्ति का पंजीकरण जो है वो क्या रहेगा? ऑनलाइन मोड पर रहेगा। अभी तक हम पट्टे पर जो है चढ़वाते थे जाकर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के पास, लेकिन एक धरणी वेब पोर्टल बना दिया गया है किस राज्य के द्वारा? ऑप्शन है पंजाब, तेलंगाना, मध्य प्रदेश या फिर गुजरात। जल्दी से जो आंसर बता देना है। Very good morning Priya ma'am, फटाफट आंसर देना चालू कर देना है प्रिया मैम। ओके, आंसर आ गया। किस राज्य के द्वारा स्टार्ट किया गया भाई? तेलंगाना के द्वारा स्टार्ट किया गया और बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Which Indian movie has recently bagged an award at the 14 Asian Film Festival 2020? हाल ही में चौदहवें एशियाई फिल्म पुरस्कार 2020 में किस भारतीय फिल्म को पुरस्कार मिला है? तो 14 एशियन फिल्म अवार्ड की बात हो रही है, ठीक है ना। 14 एशियन फिल्म अवार्ड की बात हो रही है, किस भारतीय फिल्म को पुरस्कार मिला है? जल्दी से बता दो। ऑप्शन है आर्टिकल 15, इसके अलावा गली बॉय, केसरी, मणिकर्णिका, किसे जो है अवार्ड दिया गया है 14 एशियन फिल्म अवार्ड का? बहुत बढ़िया आंसर आ गया है। कौन सी है भाई, कौन सी मूवी थी? गली बॉय। कौन सी मूवी थी? गली बॉय थी। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन। अगर मैं बात करूं तो 28 अक्टूबर को ये इवेंट हुआ था, एशियन फिल्म अवार्ड फेस्टिवल, ठीक है, जिसमें रणवीर सिंह और आलिया भट्ट स्टारर गली बॉय को जो है अवार्ड दिया गया था बेस्ट ओरिजिनल स्कोर का, बेस्ट ओरिजिनल स्कोर का अवार्ड दिया गया था। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Which bank is safest bank in Asia according to the list of world's 50 safest bank given by the Global Finance New York? कौन से बैंक ने विश्व के 50 सबसे सुरक्षित बैंकों की सूची के अनुसार एशिया के सबसे सुरक्षित बैंक में अपना स्थान हासिल किया है? और ये रिपोर्ट ग्लोबल फाइनेंस न्यूयॉर्क ने निकाली थी। तो आपको बताना है कि सेफेस्ट बैंक इन एशिया, सबसे सुरक्षित बैंक एशिया का जो है किसे घोषित किया गया है वर्ल्ड्स 50 सेफेस्ट बैंक की रिपोर्ट में? ऑप्शन है KfW जर्मनी का, DBS बैंक सिंगापुर का, ओवरसीज चाइनीज कॉर्पोरेशन बैंक भी सिंगापुर का, यूनाइटेड ओवरसीज बैंक सिंगापुर का और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है इंडिया का। सेफेस्ट बैंक इन एशिया जो है, ठीक है, सेफेस्ट बैंक इन एशिया जो है, बिल्कुल दिनेश सर।
अच्छा, मुझे भी पसंद नहीं आई थी दिनेश सर, फ्रैंकली स्पीकिंग, ठीक है। जब अवार्ड मिला था तो मैंने, मेरा भी ऐसी रिएक्शन था। चलो, सेफेस्ट बैंक इन एशिया का अवार्ड जो है किसे दिया गया है? बिल्कुल बहुत बढ़िया आंसर सही आने लगे हैं। किसे दिया गया? डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर को। किसे? डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर, जो कहाँ पे लोकेटेड है? सिंगापुर में। अगर न्यूज याद आ रही होगी तो डीबीएस की जो इंडियन बैंक ब्रांच है, डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर की जो इंडियन ब्रांच है, उसके साथ किसका मर्जर किया गया? लक्ष्मी विलास बैंक का। किसका मर्जर किया गया? लक्ष्मी विलास बैंक का। अगर मैं बात करूं तो के एफ डब्ल्यू की बात करूं तो ये वर्ल्ड का सबसे सेफेस्ट बैंक है, ठीक है, जिसने के एफ डब्ल्यू जर्मनी कहा था, ध्यान रखना ये वर्ल्ड का सबसे सेफेस्ट बैंक है। मैंने क्या पूछा था कि एशिया का सबसे सेफेस्ट बैंक कौन सा है? क्वेश्चन में आपसे पूछा गया एशिया का, तो वो कौन सा हो जाएगा? DBS group, development bank of Singapore group जो है सिंगापुर का। इसके अलावा अगर पूछेगा सेफेस्ट बैंक इन इंडिया तो वो कौन सा हो जाएगा भाई? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो वर्ल्ड में सेफेस्ट बैंक बिल्कुल के एफ डब्ल्यू जर्मनी है, और अगर एशिया की बात करें तो वो कौन सा है? DBS development bank of Singapore है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, eighth question, which day was observed as international internet day? अंतरराष्ट्रीय इंटरनेट दिवस के रूप में किस दिन को मनाया जाता है? तो इंटरनेशनल इंटरनेट डे आपको बताना है। देखो टेक्नोलॉजी नो डाउट इंपॉर्टेंट रहती है, technology day, internet day, computer literacy day, ये सब इंपॉर्टेंट रहते हैं। इंटरनेशनल इंटरनेट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? जल्दी से बता दो। ऑप्शन है 25 अक्टूबर, 27 अक्टूबर, 29 अक्टूबर, 30 अक्टूबर के 28 अक्टूबर। अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस जो है कब मनाया जाता है? बिल्कुल <clears throat> इंटरनेशनल इंटरनेट डे जो है कब मनाया जाता है? Very good morning Ram Shabad Yadav sir, जल्दी से जो है जुड़ जाना है, कहाँ पर आंसर देते जाने हैं। चलो अभिषेक सर ने आंसर दे दिया है, ओके अभिषेक सर ने आंसर दे दिया। सबसे पहले कह रहे हैं ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को, तो बिल्कुल अभिषेक सर आप बिल्कुल सही हो, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, शाबाशी दे लो अपने आप को। इंटरनेशनल इंटरनेट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट आ रहा है, अगले क्वेश्चन की बात करें, what is the capital of Tajikistan? Option ध्यान से पढ़ के करना है। तजाकिस्तान की राजधानी क्या है? तजाकिस्तान की कैपिटल बतानी है, ऑप्शन को ध्यान से पढ़ लेना। अशगाबत, अंकारा, विक्टोरिया, दुशांबे या फिर कोनाक्री। तजाकिस्तान की कैपिटल क्या है इनमें से? देखो मैं बाकी ऑप्शंस जो हैं वो डिस्कस नहीं कर रही हूँ, नहीं तो हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट नहीं हो पाएंगे। पहले क्वेश्चंस पे फोकस करते जाते हैं। What is the capital of Tajikistan? Tajikistan की राजधानी इनमें से क्या है? बहुत बढ़िया आंसर आ रहा है। कुछ लोग थर्ड कह रहे हैं, सोनाली मैम थर्ड कह रही हैं, ओके। अच्छा पिछले आंसर, पिछले क्वेश्चन का आंसर दिया जा रहा है, मुरारी सर जो है फिफ्थ कह रहे हैं, ठीक है। तजाकिस्तान की कैपिटल बतानी, अशगाबत कह रहे हैं Keshav sir, Angad sir fourth कह रहे हैं, बिल्कुल तजाकिस्तान की कैपिटल क्या है भाई? दुशांबे है। तजाकिस्तान की कैपिटल क्या है? दुशांबे है। मुझे कोई कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि अशगाबत किसकी कैपिटल है? अशगाबत किसकी कैपिटल है? तजाकिस्तान की तो दुशांबे है कैपिटल, विक्टोरिया तो सेशल्स की कैपिटल है, ठीक है ना। टर्की तो पता ही है, टर्की की कैपिटल अंकारा पता ही है। अशगाबत किसकी कैपिटल है कौन बताएगा?
अशगाबत जो है वो किसकी कैपिटल है? तजाकिस्तान की कैपिटल दुशांबे है। अशगाबत किसकी कैपिटल है? वेरी गुड निशा मैम, बहुत बढ़िया। Angad sir, Pawan sir very good. ठीक है, अशगाबत किसकी कैपिटल है, कौन लिखकर बताएगा, जल्दी से बता दो। स्केची गर्ल बहुत बढ़िया, राजपूत सर, पवन सर। ठीक है, आराम से ऑप्शन को पढ़ के करना है क्योंकि सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी। चलो मैं देखती हूँ कौन बताता है सबसे पहले कि कहाँ की है। ओके, तुर्कमेनिस्तान की है, बहुत बढ़िया, जनार्दन सर ने बता दिया। अशगाबत किसकी कैपिटल भाई? तुर्कमेनिस्तान की कैपिटल है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के करना। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट है। Bathukamma floral dance festival is celebrated in which state? Bathukamma पुष्प नृत्य उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो भातुकम्मा एक फ्लोरल डांस फेस्टिवल होता है, किस राज्य में मनाया जाता है? पुष्प नृत्य के तौर पर मनाया जाता है, किस राज्य में मनाया जाता है? ऑप्शन है गुजरात, तेलंगाना, कर्नाटका, तमिलनाडु या फिर केरला। फटाफट जो है आंसर बताते जाना है। भातुकम्मा कहाँ का जो है डांस फॉर्म है, फ्लोरल डांस फेस्टिवल है, किस राज्य में मनाया जाता है? बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, चाहे बैंक की बात करूं, चाहे एसएससी की बात करूं, चाहे रेलवे की बात करूं। भातुकम्मा जो है किस स्टेट में मनाया जाने वाला फेस्टिवल है? ओके, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगर मैं बात करूं तो भातुकम्मा कहाँ का है भाई? तेलंगाना का। भातुकम्मा कहाँ का डांस फॉर्म है? तेलंगाना का डांस फॉर्म है। कर्नाटका मत कराना क्योंकि ज्यादा लॉजिक दुखदाई हो सकता है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, who is known as the father of the Indian navy? भारतीय नौसेना के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? Who is known as the father of Indian navy? Option है Kanhoji Angre, Chhatrapati Shivaji Bhosle, John Talbot Hall या फिर Sardari Lal Nanda. Father of Indian navy किसे कहा जाता है? भारतीय नौसेना के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? बहुत बढ़िया, very good morning Satish sir. फटाफट कमेंट बॉक्स में आंसर देना स्टार्ट कर देना है सतीश सर। ओके, आंसर आने लग गए हैं, बहुत बढ़िया। फादर ऑफ इंडियन नेवी किसे कहा जाता है भाई? छत्रपति शिवाजी भोसले जी को कहा जाता है। छत्रपति शिवाजी भोसले जी को कहा जाता है। अगर मैं बात करूं नेवी डे कब मनाया गया था? अभी चार दिसंबर को मनाया गया था। कब मनाया गया था? चार दिसंबर को मनाया गया था और 1971 से इसकी शुरुआत की गई थी। 1971 से इसकी शुरुआत की गई थी। कौन से ऑपरेशन के तहत? ऑपरेशन कौन सा था भाई? ऑपरेशन ट्राइडेंट था, ध्यान रखना है। कौन सा ऑपरेशन था? ऑपरेशन ट्राइडेंट था। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, what is N M R test? N M R प्रशिक्षण क्या है? इसमें से फुल फॉर्म बता दो। तो हमने बात की थी कि हनी की प्योरिटी को चेक कर रहा था, शहद में जो अडल्ट्रेशन है, मिलावट की जाती है, उसे चेक किया जा रहा था। तो एन एम आर का फुल फॉर्म क्या है? ये एक टेस्ट किया जाता है हनी के जो है वो कितना प्योर है उसे देखने के लिए, शहद की प्योरिटी के लिए। तो इसका फुल फॉर्म क्या है? जैसे आर टी पी सी आर का ये फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट था, हमने देखा था।
ठीक है, आरटीपीसीआर जो है किसमें होता है? कोविड नाइनटीन का टेस्ट होता है। वैसे एनएमआर टेस्ट किसका होता है भाई? हनी की प्योरिटी को बताता है। फुल फॉर्म क्या था? वेरी गुड आंसर आने लग गए। फुल फॉर्म क्या है? न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस टेस्ट। कौन सा होता है? न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस टेस्ट। तो हमने बात की थी कि सिर्फ तीन ब्रांड जो थे इंडियन के वो इस टेस्ट को क्या कर पाए थे? पास कर पाए थे। तो फुल फॉर्म ध्यान रखना है, न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस टेस्ट होता है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट कौन निकालता है? विश्व निवेश रिपोर्ट जो है कौन निकालता है? फटाक से बता दो। वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, विश्व निवेश रिपोर्ट कौन सा संगठन निकालता है? वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट कौन निकालता है? आईएमएफ है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, वीपो है या फिर अंकटैड है। तो बिल्कुल अगर मैं बात करूं वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट कौन निकालता है भाई? वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट कौन निकालता था? अंकटैड। ठीक है, United Nation Conference on Trade and Development, जिसे अंकटैड के नाम से भी जाना जाता है, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। यूनाइटेड नेशंस के अंदर काम करने वाली ये एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। किसके अंडर काम करने वाली स्पेशलाइज्ड एजेंसी है? यूनाइटेड नेशन के अंदर काम करने वाली स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। एक बात ध्यान रखना, यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र संघ जो है अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। यूनाइटेड नेशन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? यूएन डे कब मनाया गया था? 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, 1945 में बना था यूएनओ। 24 अक्टूबर को वर्ल्ड पोलियो डे भी मनाया जाता है। अगर मैं बात करूं तो यूनाइटेड नेशन या संयुक्त राष्ट्र नाम का शब्द किसने खोजा था, किसने कॉइन किया था? तो वो कौन थे? फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट थे। कौन थे? फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट थे, जिन्होंने यूएन नाम का शब्द क्या किया था? कॉइन किया था। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यूयॉर्क में। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहां पर है? न्यूयॉर्क में। जब यूएनओ बना था, संयुक्त राष्ट्र संघ बना था, तब कितनी मेंबर कंट्रीज थी? बस 51 मेंबर कंट्रीज थी जब यूएनओ बना था 24 अक्टूबर 1945 में। ठीक है, इंडिया की बात करें तो इंडिया जो है 30 अक्टूबर 1945 में जुड़ा था। किसमें? यूएनओ में। छोटे छोटे पॉइंट ध्यान रखना। इंडिया कब जुड़ा था? 30 अक्टूबर 1945 में जुड़ा था। एट प्रेजेंट कितनी मेंबर कंट्रीज हैं भाई? 193 मेंबर कंट्रीज है यूएनओ में। और सबसे लास्ट में जो कंट्री जुड़ी है, सबसे लास्ट में जो कंट्री जुड़ी है वो कौन सी जुड़ी थी? साउथ सुडान जुड़ी थी। ठीक है, कौन सी जुड़ी थी? साउथ सुडान, जिसकी कैपिटल क्या है? जूबा है। अगर हम बात करें यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के सेक्रेटरी जनरल की, तो उनका नाम क्या है? एंटोनियो गुटेरेस है। यूएनओ के सेक्रेटरी जनरल का नाम क्या है? एंटोनियो गुटेरेस है, जो कहाँ से बिलोंग करते हैं भाई? कहाँ से बिलोंग करते हैं? पुर्तगाल से बिलोंग करते हैं। और पोर्चुगल की कैपिटल क्या है? लिस्बन है। अगर हम बात करें यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग में कितनी ऑफिशियल लैंग्वेजेस बोली जाती है, तो कितनी ऑफिशियल भाषाएं थी? हम बार बार कर चुके हैं कितनी ऑफिशियल लैंग्वेजेस थी। छह ऑफिशियल लैंग्वेजेस जो है बोली जाती हैं। और मैंने बताया था कि फ्रेस्का के नाम से जो है छह ऑफिशियल लैंग्वेजेस याद रखनी है। कौन कौन सी?
French, Russian, English, Spanish, Chinese मतलब मैंडरिन और कौन सी भाषा थी? Arabic. French, Russian, English, Spanish, Chinese और अरबिक छह ऑफिशियल लैंग्वेजेस थी। इसके अलावा यूएनओ के अंदर कितनी मेन ऑर्गन्स काम कर रही थी, तो ध्यान रखना कितनी मेन ऑर्गन्स थी, छह मेन ऑर्गन्स काम कर रही थी। कितनी मेन ऑर्गन्स काम कर रही थी? छह मेन ऑर्गन्स काम कर रही थी, जिसमें से एक कौन सी थी? जनरल असेंबली। इसके बाद करें तो UNSC, United Nation Security Council था, इकोसॉक था, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, इसके अलावा यूएन का सेक्रेटेरिएट, इसके अलावा ट्रस्टीशिप काउंसिल और इसके अलावा क्या था? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। ये छह मेन ऑर्गन्स थी यूएनओ के अंदर काम करने वाली, जिसमें से General Assembly, United Nation Security Council, ECOSOC, Secretariat और ट्रस्टीशिप काउंसिल, इन सबका हेडक्वार्टर कहां पर था? न्यूयॉर्क में। लेकिन इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस इकलौती ऐसी है छह ऑर्गन्स में से जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? द हेग, नीदरलैंड्स में। जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? द हेग, नीदरलैंड्स में। और लास्ट एक पॉइंट, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन को कौन से वर्ष का नोबेल पीस पुरस्कार मिला है? तो यूएनओ को 2001 का, 2001 का नोबेल पीस पुरस्कार दिया जा चुका है नॉर्वेजियन सोसाइटी के द्वारा। तो 2001 का नोबेल पीस पुरस्कार विजेता है कौन? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। और इस बार का 2020 का बता दो कि नोबेल प्राइज विजेता कौन है, नोबेल पीस प्राइज किसे मिला है? तो वो किसे मिला है भाई, किसे मिला है? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को मिला है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को मिला है। और जितनी भी फूड से रिलेटेड उन सबका हेडक्वार्टर कहां पर होता है? रोम और इटली में होता है, ठीक है ना। यस, चलो नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन हो गई यूनाइटेड नेशन की, मोस्टली सारी इंफॉर्मेशन जो है कवर अप कर दी है। यूएन में से क्वेश्चन आना तय है, चाहे आप बैंक दोगे, एसएससी दोगे, रेलवे दोगे, कहीं ना कहीं से घुमा फिरा कर यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन में से क्वेश्चन बनाया ही जाएगा। बहुत बढ़िया, चलो नेक्स्ट आ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। India's first submarine museum INS Kursura is located in which state? Bharat का पहला पनडुब्बी संग्रहालय आईएनएस कुरसुरा किस राज्य में स्थित है? भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। हमने ये क्वेश्चन पहले भी किया है और क्वेश्चन आने के बहुत चांसेस है। Indian naval ship INS Kursura, ठीक है, ये फर्स्ट सबमरीन म्यूजियम है, पनडुब्बी संग्रहालय है जिसमें पनडुब्बियों के बारे में बताया जाता है। आप स्क्रीन पर देख सकते हो किस राज्य में स्थित है, तो कौन सा राज्य होगा? बिल्कुल कोई ना कोई तटीय राज्य ही होगा, और कौन सा होगा? विशाखापट्टनम विजांग आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है भाई? विशाखापट्टनम विजांग आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है। बहुत बढ़िया, सबके आंसर आने लग गए। फटाफट सेशन को क्या करते जाना है, शेयर करते जाना, और 200 से ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़े हुए तो कहाँ पे आ जाना है? कमेंट बॉक्स में आ जाना है। भाई चोरी चोरी चुपके चुपके सेशन देखने की नहीं होती है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, who has won the Italian Grand Prix 2020? Italian Grand Prix 2020 किसने जीता है? इटालियन ग्रैंड प्री किसने जीता है? ऑप्शन है पॉल काबा, लेटारी बोटास, पियरी गैसले या फिर लुइस हैमिल्टन। तो बिल्कुल आंसर आने लग गए हैं। इटालियन ग्रैंड प्री किसने जीता है? पियरी गैसले ने जीता है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? फ्रांस से बिलोंग करते हैं। कौन सी गाड़ी चलाते हैं? तो होंडा की अल्फा चलाते हैं, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं तो इटालियन ग्रैंड प्री जीता है किसने? पियरी गैसले ने। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Who is appointed as the new president of FICCI? FICCI के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अपने आप में फिकी, सीआईआई, नैसकॉम, नैसडैक ये सब इंपॉर्टेंट रहती है, किसी ना किसी एक में से क्वेश्चन आना तय ही रहता है। न्यू प्रेसिडेंट ऑफ फिकी किन्हें बनाया गया है? तो federation of Indian chambers of commerce and industry है भाई, federation of Indian chambers of commerce and industry है। इसके नए प्रेसिडेंट के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है संगीता रेड्डी, रीता तियोटियो, उदय शंकर या फिर केशव मुरुगेश। तो केशव मुरुगेश तो नैसकॉम के हैं। फिकी के नए अध्यक्ष किन्हें बना दिया गया है? उदय शंकर जी को बना दिया गया है। और किसको रिप्लेस किया है इन्होंने? संगीता रेड्डी जी को रिप्लेस किया है। किसको रिप्लेस किया है इन्होंने? संगीता रेड्डी जी को रिप्लेस किया है, ठीक है ना। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की तरफ। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये अनाउंस किया है कि कॉन्टैक्टलेस कार्ड पेमेंट, जो अभी तक हम सिर्फ दो हजार रुपए ट्रांसफर कर पाते थे कॉन्टैक्टलेस कार्ड पेमेंट से, इसे कितने तक बढ़ा दिया गया है? तो भारतीय रिजर्व बैंक ने घोषणा कर दी है कि संपर्क रहित कार्ड भुगतान की सीमा जो है दो हजार से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? तो बिल्कुल जो है सही आंसर आने लग गए। प्लीज दस हजार मत करके आना, कितनी कर दी गई है भाई? पांच हजार कर दी गई है। कितनी कर दी गई है? पांच हजार कर दी गई है। तो अभी तक कॉन्टैक्टलेस कार्ड से मतलब आपको पिन ना डालना पड़े, सिर्फ जो है मशीन पे टच करने से ही पैसा डिडक्ट हो जाता था। तो अभी तक सिर्फ दो हजार तक ट्रांसफर कर पाते थे, अब इसकी लिमिट बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? फाइव थाउजेंड रुपीज कर दी गई है। Next question, which player has won the 2020 Portuguese Grand Prix? किस खिलाड़ी ने दो हज़ार बीस का पुर्तगाली ग्रैंड प्री जीता है? अब पोर्चुगीज ग्रैंड प्री की बात की गई है, ठीक है। किस खिलाड़ी ने जो है दो हज़ार बीस का पुर्तगाली ग्रैंड प्री जीता है, जल्दी से बता दो, ठीक है। अभी तक हमने इटालियन ग्रैंड प्री जीता था, इटालियन ग्रैंड प्री देखा था जो पियरी गैसले ने जीता था। अब पूछा जा रहा है क्वेश्चन में कि Portuguese grand prix formula one race किसने जीती है, तो बिल्कुल जो है सही आंसर आने लगे हैं भाई, किसने जीती है? लुइस हैमिल्टन ने जीती है। किसने जीती है? लुइस हैमिल्टन ने, ब्रिटिश, ठीक है, ब्रिटिश जो है ब्रिटेन को बिलोंग करते हैं लुइस हैमिल्टन। और अगर हम बात करें तो कौन सी गाड़ी चलाते हैं भाई? मर्सिडीज चलाते हैं। कौन सी गाड़ी चलाते हैं? मर्सिडीज चलाते हैं। नेक्स्ट आ रहा है अगले question, PM Modi has inaugurated the Pediatric Heart Hospital, which is India's biggest hospital for cardiology. It is in which city? PM Modi ji ने बाल रोग अस्पताल का उद्घाटन किया है जो कार्डियोलॉजी के लिए भी भारत का सबसे बड़ा अस्पताल है। किस शहर में ये स्थित है? तो पीडियाट्रिक हार्ट हॉस्पिटल, बाल रोग अस्पताल, और इसके अलावा ये जो है इंडिया का बिगेस्ट कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल भी रहेगा, ठीक है ना, जो हार्ट डिसीजेस को रिजॉल्व करने वाला है। ये किस शहर में स्थित है? तो इसे जो है इंडिया का बिगेस्ट हॉस्पिटल फॉर कार्डियोलॉजी कहा गया है और ये एक पीडियाट्रिक हार्ट हॉस्पिटल रहेगा, ठीक है ना, बाल रोग अस्पताल रहेगा। कहां पर जो है इसकी लॉन्चिंग की गई थी मोदी जी के द्वारा? तो बिल्कुल भाई कहां पर था? सूरत गुजरात में नहीं, कहां पर? अहमदाबाद गुजरात में की गई थी लॉन्चिंग। कहां पर की गई है लॉन्चिंग? अहमदाबाद गुजरात में, ठीक है। तो सूरत मत करके आना, ऑप्शन में जान पूछकर मैंने सूरत दिया था। कहां पर लोकेटेड है? अहमदाबाद गुजरात में। और अहमदाबाद गुजरात की कैपिटल बिल्कुल नहीं है, जिन लोगों को ये कंफ्यूजन है गुजरात की कैपिटल क्या है भाई? गांधीनगर है, ठीक है। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। और जो है इंडिया का सबसे बड़ा कार्डियोलॉजी और पीडियाट्रिक हार्ट हॉस्पिटल मोदी जी ने कहां पे लॉन्च किया था? अहमदाबाद गुजरात में लॉन्च किया था।
Very good, very good Keshav sir, Modgil, Sharda, Sadhana ma'am, Priya ma'am, Deepak sir, Ruby, Uday Shankar, Radhe, ठीक है, सब लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, दिनेश सर, अंकिता मैम। तो बहुत नए नए जो है आज नाम देखने को मिल रहे हैं भाई, बहुत अच्छा लग रहा है कि संडे को भी जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है स्मृति मैम स्क्रीन पर। Ekana International Stadium is located in which state? Ekana International Stadium किस राज्य में स्थित है? तो एकन्ना इंटरनेशनल स्टेडियम है जहां पे सारे के सारे गेम्स खेले जाते हैं, कोई पर्टिकुलर गेम के लिए डेडिकेटेड नहीं है। ये किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, गुजरात, आंध्र प्रदेश या फिर Maharashtra. Ekana International Stadium is located in which state? कहां पर लोकेटेड है? तो बिल्कुल आंसर आ गया है सबका, कहां पर लोकेटेड है भाई? उत्तर उत्तर प्रदेश में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? यूपी में लोकेटेड है। अगर मैं बात करूं तो भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर बना हुआ है एकन्ना क्रिकेट स्टेडियम, जो लोकेटेड है लखनऊ यूपी में। जो लोकेटेड है कहां पर? लखनऊ यूपी में। तो भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो पूरा नाम है भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी एकन्ना क्रिकेट स्टेडियम, कहाँ का? लखनऊ यूपी का। नेक्स्ट आ रहा है 49 parallel is the boundary line between which of the two countries? आपको स्क्रीन पर दिख भी रहा है। 49वीं समांतर कौन से दो देशों के बीच में एक सीमा रेखा है? तो एक क्वेश्चन सीमा रेखा से आएगा ही आएगा, ठीक है। 49 पैरेलल जो है बाउंड्री लाइन है किन दो कंट्रीज के बीच में? ऑप्शन है North Vietnam, South Vietnam, Montana या फिर वोमिंग, यूएसए और कनाडा या फिर रशिया और फिनलैंड। तो 49 पैरेलल जो है ये बाउंड्री लाइन है, सीमा रेखा है किस कंट्री के बीच में? ध्यान रखना है भाई, किस कंट्री के बीच में है? यूएसए और कनाडा के बीच में। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हो यूएसए और कनाडा को जो है डिवाइड करती है कौन सी सीमा रेखा, वो कौन सी है? 49th पैरेलल जो है वो डिवाइड करती है। नेक्स्ट आ रहा है, बहुत बढ़िया, अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। The group of monuments at Mahabalipuram is located in which state? Mahabalipuram के स्मारकों का समूह किस राज्य में स्थित है? बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है एसएससी रेलवेज में भी। महाबलीपुरम जो है ये ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स है, आप स्क्रीन पर देख रहे हो कि बहुत सारे जो है वहां पे क्या है, स्मारक हैं। ये महाबलीपुरम ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट्स जो है किस राज्य में लोकेटेड है? ऑप्शन है कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला या फिर गुजरात। तो बिल्कुल जो है आंसर आने लग गए हैं। कहाँ पर लोकेटेड है भाई? तमिलनाडु में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? तमिलनाडु में लोकेटेड है। कर्नाटका मत कराना, कहाँ पर लोकेटेड है? तमिलनाडु में महाबलीपुरम के ग्रुप ऑफ मॉन्यूमेंट स्मारकों का समूह। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Who will lead the panel formed by the Niti Aayog for reforms in urban planning education? शहरी नियोजन शिक्षा में सुधार के लिए नीति आयोग द्वारा गठित पैनल का प्रमुख कौन होगा? तो नीति आयोग, नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या है? National Institution for Transforming India. Full form क्या है? National Institution for Transforming India. इसने जो है शहरी नियोजन शिक्षा के लिए, मतलब शहरों में कैसे जो है प्लानिंग की जाए कि एजुकेशन को सुधारा जाए, उसके लिए एक पैनल बनाया है, कमेटी बनाई है, और उस कमेटी की अध्यक्षता कौन कर रही है नीति आयोग के अंदर, और कौन कर रहे हैं वो? राजीव कुमार, जो नीति आयोग के क्या है? वाइस चेयरमैन है। जो नीति आयोग के क्या है? वाइस चेयरमैन है। अगर हम बात करें नीति आयोग की तो थोड़े से पॉइंट सुन लो।
पहले चला करता था क्या? प्लानिंग कमीशन योजना आयोग। क्या चला करता था? प्लानिंग कमीशन योजना आयोग। अगर हम बात करें प्लानिंग कमीशन की, तो ये योजना आयोग का कंसेप्ट जो था, प्लानिंग कमीशन का कंसेप्ट जो था, ये कहाँ से आया था भाई? मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया जी ने, मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया जी ने, जिनके नाम पर इंजीनियर्स डे मनाया जाता है 15 सितंबर को, उन्होंने एक बुक लिखी थी। बुक का नाम क्या था? Planned economy for India. Book का नाम क्या था? प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया, जिस पर पीएससी लेवल में भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं कि planned economy for India book किसने लिखी थी। तो प्लानिंग कमीशन योजना आयोग की अगर हम बात करें तो योजना आयोग की शुरुआत जो थी वो मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया जी ने की थी planned economy for India book के नाम से। ठीक है, अगर मैं बात करूं प्लानिंग कमीशन की, तो प्लानिंग कमीशन जो था, योजना आयोग जो था, उसे कब बना दिया गया था? 15 मार्च 1950 में बना था। 15 मार्च को जो है कंज्यूमर राइट्स डे भी मनाया जाता, उपभोक्ता अधिकार दिवस भी मनाया जाता और 15 मार्च को ही प्लानिंग कमीशन बना था। योजना आयोग प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके, मतलब जो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का कंसेप्ट था प्लानिंग कमीशन का, ठीक है, उसे रिप्लेस करके मोदी सरकार किसे ले आई थी? नीति आयोग को। किसे ले आई थी? नीति आयोग को ले आई। ठीक है, फुल फॉर्म क्या है? National institution for transforming India. Full form क्या है? National institution for transforming India. ठीक है, प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके नीति आयोग को कब लाया गया था भाई? प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके नीति आयोग को कब लाया गया था? 1 जनवरी 2015 में लाया गया था। कब लाया गया था? 1 जनवरी 2015 में। अगस्त 2014 की बात करूं, अगस्त 2014 में जैसी मोदी सरकार आई तो प्लानिंग कमीशन को क्या कर दिया गया था? एबॉलिश कर दिया गया था, खत्म कर दिया गया था। और 1 जनवरी 2015 से सरकार किसे ले आई? नीति आयोग को। नीति आयोग में यह कहा गया कि चेयरपर्सन तो कौन रहेंगे? प्राइम मिनिस्टर रहेंगे। वाइस चेयरमैन का नाम क्या रहा? राजीव कुमार रहा। और सीईओ कौन है? अमिताभ कांत जी हैं। सीईओ कौन है? अमिताभ कांत जी हैं। इसके अलावा नीति आयोग में फुल टाइम मेंबर्स हैं, नीति आयोग में एक्स ऑफिशियो मेंबर्स हैं और नीति आयोग में पार्ट टाइम मेंबर्स हैं, जो भारत सरकार की थिंक टैंक बॉडी या एडवाइजरी बॉडी की तरह क्या कर रहे हैं? काम कर रहे हैं। तो नीति आयोग ने अर्बन प्लानिंग एजुकेशन के लिए, शहरी नियोजन शिक्षा के लिए जो है उसमें सुधार के लिए कमेटी का गठन किया, जिसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? राजीव कुमार जी करेंगे। भाई बहुत बढ़िया, 300 से ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़ गए हैं। फटाफट सेशन को क्या करते जाना है? शेयर करते जाना है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Naini Narasimhan Reddy, who passed away recently, was the first home minister of which state? Naini Narasimhan Reddy ji, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह किस राज्य की प्रथम गृह मंत्री थी? जल्दी से आंसर बता दो। नयनी नरसिम्हन रेड्डी जो है, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वो फर्स्ट होम मिनिस्टर थी किस स्टेट की? वो फर्स्ट होम मिनिस्टर थी किस स्टेट की? ऑप्शन है तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु या फिर केरला। तो नयनी नरसिम्हन रेड्डी जी कहाँ की भाई? ठीक है ना, ठीक है, नयनी नरसिम्हन रेड्डी जी जो है कहाँ की फर्स्ट होम मिनिस्टर थी जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो बिल्कुल आंसर आने लग गया भाई। कहाँ की थी ये फर्स्ट होम मिनिस्टर? तेलंगाना की थी। कहाँ की थी भाई? तेलंगाना की थी। देखो फिर जो है आंध्र प्रदेश नहीं करना है, ठीक है ना, कहाँ की थी? तेलंगाना में की थी। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Okhla bird sanctuary is located in which state? Okhla पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है?
Okhla bird sanctuary is located in which state? Okhla पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ओखला के नाम से ही माइंड में क्लिक हो जाना चाहिए था, मैंने पहले भी बताया ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। ओखला बर्ड सेंचुरी जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? तो भाई कहाँ पर लोकेटेड होगी? यूपी में। कहाँ पर लोकेटेड है? यूपी में। क्यों? क्योंकि नोएडा का, सॉरी, नोएडा का फुल फॉर्म क्या है? New Okhla industrial development authority. ठीक है, नोएडा का फुल फॉर्म क्या है? New Okhla industrial development authority. तो माइंड में क्लिक हो जाना चाहिए कि कहां पर लोकेटेड है, उत्तर प्रदेश में। थोड़ा जो है लॉजिक लगाना पड़ेगा, लेकिन ज्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत लॉजिक जो है वो माइंड से लगाना पड़ेगा। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ का मुख्यालय कहां पर स्थित है? बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। Headquarter of international weight lifting federation, अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ का मुख्यालय कहां पर स्थित है? जल्दी से बता दो। ऑप्शन है Budapest Hungary, Athens Greece, Los Angeles USA या फिर Paris France. International weight lifting federation का हेडक्वार्टर, बिल्कुल सही आंसर आने लगे, बहुत बढ़िया। अर्चना मैम भाई लेट हो गए, जल्दी से आंसर देना स्टार्ट कर दो। Good morning Ghanshyam sir, Murari sir, very good. Harshvardhan sir, Praveen sir, Ravidas मंदिर, बहुत बढ़िया। ओके दीपेंद्र सर जल्दी से बता दो इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है भाई? कहां पर लोकेटेड है? बुडापेस्ट हंगरी में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? बुडापेस्ट हंगरी में। बहुत बढ़िया। देखो 25 क्वेश्चन हो चुके थे, फटाफट बता देना अभी तक कितने सही हुए हैं। बहुत बढ़िया। फर्नल हैंडशाह जो है उन्होंने बता दिया कि उनके 18 सही हुए हैं, बाकी लोग भी अपने क्या कर लेना, काउंट कर लेना, ठीक है, 25 में। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Dantewada dam is built in which state? Dantewada बांध किस राज्य में जो है बनाया गया है? दंतेवाड़ा डैम कहां पर लोकेटेड है? तो दंतेवाड़ा वो जो है उससे मत कर लेना कि वो जो है मॉइस्ट ग्रुप है, ठीक है। दंतेवाड़ा डैम जो है वो कहां पर किस राज्य में बनाया गया है? ऑप्शन है बिहार, आंध्र प्रदेश, गुजरात या फिर हरियाणा। तो दंतेवाड़ा डैम कहां पर लोकेटेड है भाई? बहुत इंपॉर्टेंट है। कहां पर स्थित है? गुजरात में स्थित है। कहां पर लोकेटेड है? गुजरात में लोकेटेड है। तो गुजरात अपने आप में इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। मोदी जी जो है विजिट करते रहते हैं गुजरात में। तो दंतेवाड़ा डैम कहां पर लोकेटेड है? गुजरात में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन, तुलीहल इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां पर स्थित है? तुलीहल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पर स्थित है? बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है और इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स में से क्वेश्चन आना तय है। तुलीहल इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां पर लोकेटेड है? Very good, very good, okay. Gangapal sir very good morning, very good morning, ले लिया आपका गुड मॉर्निंग भाई, आपका दिन भी शुभ हो। तुलीहल इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहां पर लोकेटेड है? बहुत बढ़िया आंसर आने लग गए भाई। कहां पर लोकेटेड है? मणिपुर का है। कहां पर है तुलीहल इंटरनेशनल एयरपोर्ट? मणिपुर का। अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, Who has been elected as a new independent chairman of International Cricket Council? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के नए स्वतंत्र अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के नए इंडिपेंडेंट चेयरमैन किन्हें बना दिया गया है? आईसीसी का हेडक्वार्टर कहां पर है? दुबई में लोकेटेड है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के हेड अगर मैं बात करूं तो नए स्वतंत्र अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? ऑप्शन है मनु साहनी, ग्रेग बार्कले, शशांक मनोहर, इमरान ख्वाजा या फिर थॉमस बैच। तो new independent chairman of International Cricket Council ICC के कौन बनाए गए हैं? बिल्कुल ग्रेग बार्कले बनाए गए हैं। कहाँ के? न्यूजीलैंड के। ग्रेग बार्कले बनाए गए हैं और कहाँ के हैं ये? न्यूजीलैंड के हैं, ध्यान रखना। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, International Day for the Elimination of Violence Against Women is observed every year on. भाई महिलाओं की बात हुई है, डे इंपॉर्टेंट रहेगा। महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो International Day for the Elimination of Violence Against Women is observed every year on. महिलाओं के खिलाफ हिंसा के लिए उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है तेईस नवंबर, चौबीस नवंबर, पच्चीस, बाईस की इनमें से कोई भी नहीं। भाई बहुत बढ़िया, आज जो है चार सौ के पार पहुंचाना ही है। International Day for the Elimination of Violence Against Women कब सेलिब्रेट किया जाता है? पच्चीस नवंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? पच्चीस नवंबर को मनाया जाता है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। भाई सब लोग अपने आप को शाबाशी देते जाओ, जितने लोग सही आंसर दे रहे हैं, very good. Priya ma'am, Deepak sir बहुत बढ़िया, Sandeep sir, Vishal sir, Janardan sir, Sharad sir आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं बहुत दिनों बाद। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, India US extend MOU for cooperation on nuclear energy for how many more years. Bharat America परमाणु ऊर्जा पर सहयोग के लिए एमओयू का विस्तार कितने वर्षों तक किया गया है? तो इंडिया और यूएसए के बीच में जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, जो समझौता है न्यूक्लियर एनर्जी के बीच में, परमाणु ऊर्जा में दोनों एक दूसरे की मदद कर रहे हैं, ये कितने सालों तक बढ़ा दिया गया है? तो इसे कितने सालों तक और बढ़ाया गया है? बिल्कुल सही आंसर आने लग गए। कितने सालों तक बढ़ाया गया है भाई? दस सालों तक बढ़ाया गया है। दो हज़ार दस में जो है ये एमओयू मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग समझौता साइन हुआ था कि दोनों परमाणु ऊर्जा में सहयोग करेंगे और इसे दो हज़ार बीस में फिर से कितने सालों के लिए बढ़ा दिया गया है? तो दस सालों के लिए इसे फिर से बढ़ा दिया गया है। अभी हाल ही में इंडिया ने यूएसए के साथ जो है एक और समझौते पर हस्ताक्षर किए। भाई कौन से जो है, कौन सी फील्ड में? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में। कौन सी फील्ड थी भाई? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की फील्ड में, ठीक है। अंतर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की फील्ड में, बौद्धिक संपदाओं की जो है संरक्षण करने की फील्ड में भी एमओयू साइन हुआ है हाल ही में इंडिया और यूएसए के बीच में। और न्यूक्लियर एनर्जी पर, परमाणु ऊर्जा पर तो है ही पहले से, जिसे दस साल के लिए और बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, India announces how many projects worth rupees eighty million in Afghanistan. Bharat ने अफगानिस्तान में अस्सी मिलियन यूएस डॉलर की कितनी परियोजनाओं की शुरुआत के बारे में बात कही है? तो इंडिया जो है वो अस्सी मिलियन यूएस डॉलर का सपोर्ट देने वाला है अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान के कितने प्रोजेक्ट्स में? बहुत बढ़िया जो है <clears throat> कोई बात नहीं गंगा पाल सर, जितना बन रहा है उतने आंसर देते जाओ, ठीक है। बाकी जो है क्वेश्चंस को क्या करते जाओ, एक बार देखते जाओ कि कैसे कैसे क्वेश्चंस जो है एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। तो भारत ने घोषणा की है कि अफगानिस्तान में अस्सी मिलियन यूएस डॉलर की कितनी परियोजनाओं जो है उस पर वो हेल्प करेगा। तो कितनी प्रोजेक्ट्स हैं भाई? सौ प्रोजेक्ट्स हैं। बहुत बढ़िया, कितने प्रोजेक्ट्स हैं? सौ प्रोजेक्ट्स हैं। इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि इंडिया ने अफगानिस्तान के साथ अग्रीमेंट साइन किया है कि वो शहतूत डैम का कंस्ट्रक्शन करेगा। किसका? शहतूत डैम। तो पूछा जाएगा कि शहतूत डैम कहां पर लोकेटेड है, तो कहां पर है? अफगानिस्तान में।
जिससे जो है ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड होगा दो मिलियन रेसिडेंट्स को कहाँ के, काबुल सिटी के। ठीक है, तो हाल ही में जो है इंडियन फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर जी ने जो है दो दिन का इवेंट जो है अटेंड किया था कहाँ पर, अफगानिस्तान कॉन्फ्रेंस में, जिसमें सौ प्रोजेक्ट्स के बारे में बात की गई है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Diego Maradona dead at sixty, football legend passes away, he belongs to which country. हाल ही में जो है डिएगो मैराडोना की बात करें, जो फुटबॉल के जो है, फुटबॉल के क्या कहे जाते थे, पिता कहे जाते थे, फुटबॉल के लेजेंड कहे जाते थे, इनका हाल ही में निधन हो गया था। ये जो है किस कंट्री को बिलोंग करते थे, वह किस देश से संबंध रखते थे डिएगो मैराडोना? ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, अर्जेंटीना, इंग्लैंड या फिर ब्राजील। तो बहुत कम उम्र में साठ साल के वर्ष में ही जो है इनका निधन हो गया डिएगो मैराडोना का। तो मैराडोना के नाम से बहुत फेमस थे। ठीक है, किस जो है कंट्री को बिलोंग करते थे, तो बिल्कुल आंसर सही आ गए। कहाँ के थे भाई, अर्जेंटीना के। कहाँ के थे, अर्जेंटीना के। फटाफट कमेंट बॉक्स में अर्जेंटीना की कैपिटल और करेंसी बता दो, मुद्रा और जो है राजधानी बता दो अर्जेंटीना की। अर्जेंटीना की कैपिटल तो बता देती हूँ क्या है, ब्यूनस आयरेस है। अर्जेंटीना की कैपिटल तो क्या है, ब्यूनस आयरेस है। करेंसी बता दो फटाक से कमेंट बॉक्स में, अर्जेंटीना की करेंसी बता दो फटाक से कहां पर, कमेंट बॉक्स में। कैपिटल तो क्या है, ब्यूनस आयरेस है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, The Best of India Short Film Festival 2020 won by Vidya Balan starrer Natkhat and thus become eligible for the Oscar nomination 2021. Who is the director of the film? ठीक है, आपको बताना है कि best of India short film 2020 जैसे कि विद्या बालन स्टारर नटखट द्वारा जीता गया है और इस प्रकार ये ऑस्कर नामांकन 2021 के लिए पात्र बन गई थी। फिल्म के निर्देशक कौन है? तो best of India short film festival जो था उसमें विद्या बालन की मूवी नटखट ने अवार्ड जीता था। आपको ये बताना है कि इस मूवी के डायरेक्टर कौन रहे हैं। ऑप्शन है गुनीत मोंगा, रोनी स्क्रूवाला, विद्या बालन या फिर शान व्यास। तो नटखट मूवी जो है इंडियन बेस्ट शॉर्ट फिल्म के रूप में चुनी गई थी, तो इसके जो है निर्देशक कौन है, डायरेक्टर कौन है, तो वो कौन है भाई, शान व्यास। डायरेक्टर कौन रहे, शान व्यास। विद्या बालन प्रोड्यूसर के तौर पर उन्होंने काम किया था। विद्या बालन जो है प्रोड्यूसर भी रही थी और उन्होंने जो है क्या भी रही थी, उन्होंने स्टारिंग भी की थी, मतलब स्टारर भी रही थी इस मूवी में। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, thirty fifth question, Who is the author of the book Insomnia the Army Stories? Insomnia Army Stories पुस्तक के लेखक कौन है? तो अगर मैं बात करूं तो इंसोम्निया का मतलब जो है नींद ना आना, ठीक है, इंसोम्निया हो जाता है। तो आर्मी स्टोरीज के बारे में है कि आर्मी के लोग जो है कैसे कैसे स्ट्रगल करते हैं। इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो बिल्कुल आपको स्क्रीन पर पुस्तक का नाम भी दिख रहा है और पुस्तक के लेखक भी दिख रहे हैं, तो ध्यान रखना इंसोम्निया आर्मी स्टोरीज ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है, रचना बिष्ट के द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा लिखी गई है भाई, रचना बिष्ट के द्वारा जो है लिखी गई है। बहुत बढ़िया, सौरभ सर ने आंसर दे दिया था। अर्जेंटीना की करेंसी पेसो है, थोड़ी लेट जो है कमेंट आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन, Name the e-commerce company which partnered with SBI YONO Krishi app for easy availability of quality agri products in India. उस ई कॉमर्स कंपनी का नाम बताइए जिसने भारत में गुणवत्ता वाले कृषि उत्पादनों की आसान उपलब्धता के लिए एसबीआई योनो कृषि ऐप के साथ भागीदारी की है। तो एसबीआई का योनो ऐप चलता है और योनो का फुल फॉर्म क्या होता है? You only need one. You only need one जो है योनो का फुल फॉर्म होता है। तो एसबीआई योनो के कृषि ऐप के साथ जो है किस ई कॉमर्स कंपनी ने पार्टनरशिप की है कि वो अपने एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स और उनकी क्वालिटी को आसानी से लोगों तक पहुंचा पाएगी। तो ऑनलाइन बैठे बैठे जो है अब एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को भी खरीदा जा सकेगा एसबीआई के योनो कृषि ऐप से। तो किसने जो है एसबीआई के साथ पार्टनरशिप की है? बिल्कुल वो कौन सी ई कॉमर्स कंपनी है? इफ्को बाजार। कौन सी ई कॉमर्स कंपनी है? इफ्को बाजार। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इफ्को बाजार की अगर मैं बात करूं तो ये ई कॉमर्स कंपनी विंग है किसकी? इफ्को की। इफ्को का फुल फॉर्म क्या होता है? Indian farmer fertiliser cooperative. Indian farmer fertiliser cooperative, जिसने एसबीआई के योनो कृषि ऐप के साथ क्या किया था? पार्टनरशिप किया था। तो किसानों के द्वारा जो अच्छे प्रोडक्ट्स बनाए जा रहे हैं उसे भी अब डिजिटल सेल्स के तौर पर लाया जाएगा। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, who is the author of the book Thavaasmi life and skills through the lens of Ramayana launched by Venkaiah Naidu ji. Ramayana के लेंस के माध्यम से थवासमी जीवन और कौशल पुस्तक के लेखक कौन है जिसे एम वेंकैया नायडू जी द्वारा क्या किया गया? लॉन्च किया गया। तो थवासमी जो है एक बुक है जो लाइफ एंड स्किल्स बता रही है through the lens of Ramayana, मतलब रामायण में जैसे जैसे दर्शाया गया है वैसे कैसे जीवन को जो है अपने जो है आगे बढ़ाया जाए, कैसे कौशल लेकर आया जाए। तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीजें जो है इस बुक में बताई गई हैं। वेंकैया नायडू जी ने जो है इस पुस्तक की लॉन्चिंग की थी, जो हमारे देश के वाइस प्रेसिडेंट हैं। आपको बताना है कि ये बुक किसके द्वारा लिखी गई थी। तो बिल्कुल जो है आंसर सही आने लग गए हैं भाई। किसने किसने जो है जो है ये बुक लिखी थी? तो दो है दो लोगों ने मिलकर ये बुक लिखी थी। कौन कौन दो लोग रहे? अगर मैं बात करूं श्री रामा चक्रधर, श्री रामा चक्रधर और इसके अलावा अमारा शारदा दीप्ति, इन दोनों के द्वारा जो है इस बुक को क्या किया गया है? लिखा गया है। ठीक है, तो Thavaasmi life and skills through the lens of Ramayana एक इंपॉर्टेंट बुक रही है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, veteran Bollywood actor and Padma awardee Anupam Kher unveiled the cover of his new book title your best day is today. What is the name of his autobiography? दिग्गज बॉलीवुड अभिनेता और पद्म अवार्डी से सम्मानित अनुपम खेर जी ने अपनी नई किताब जो है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, तुम्हारा सबसे अच्छा दिन आज है, your best day is today. ठीक है, आप लोग भी ये मान के चला करो कि जो है आज मेरा सबसे अच्छा दिन है। आपको बताना है कि अनुपम खेर जी की ऑटोबायोग्राफी आत्मकथा का नाम क्या है। आपको बताना है कि अनुपम खेर जी की ऑटोबायोग्राफी आत्मकथा का नाम क्या है। ठीक है, तो अनुपम खेर जी की ऑटोबायोग्राफी आत्मकथा का नाम क्या है, वो क्या है, lessons life taught me unknowingly.
Lessons life taught me unknowingly, ये उनकी आत्मकथा है, ऑटोबायोग्राफी है किसकी? अनुपम खेर जी की। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर भाई, बहुत बढ़िया। Fifteenth finance commission today submitted its report for the period 2020-26 to President Ramnath Kovind ji, who is the chairman of fifteen finance commission. हाल ही में पंद्रहवें जो वित्त आयोग है उन्होंने 2021 से लेकर 2026 तक की जो है रिपोर्ट सबमिट की है रामनाथ कोविंद जी को। आपको बताना है कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है, फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन के प्रेसिडेंट कौन है, आपको जो है उनका नाम बताना है, चेयरमैन बताना है पंद्रहवें वित्त आयोग के। ऑप्शन है Y V Reddy, Ajay Narayan Jha, N K Singh, doctor Ramesh Chand या फिर डॉक्टर अशोक लहरी। तो पंद्रहवां वित्त आयोग देश में अभी काम कर रहा है, फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन काम कर रहा है, इसके अध्यक्ष कौन है? बिल्कुल सही आंसर आने लग गए भाई, कौन है? एन के सिंह जी हैं। कौन है? एन के सिंह जी हैं। ध्यान रखना, फाइनेंस कमीशन वित्त आयोग जो है एक संवैधानिक संस्था है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, जिसके बारे में लिखा हुआ है संविधान के आर्टिकल 280 में। तो फाइनेंस कमीशन को बनाने का काम किसका होता है? प्रेसिडेंट का काम होता है संविधान के आर्टिकल 280 के तहत। और फाइनेंस कमीशन को कितने सालों के लिए बनाया जाता है? पांच सालों के लिए बनाया जाता है फाइनेंस कमीशन को। अगर हम बात करें तो सबसे पहला फाइनेंस कमीशन, सबसे पहला वित्त आयोग आया था 1951 में। सबसे पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत भी 1951 से ही हुई थी। सबसे पहला फाइनेंस कमीशन आया था 1951 में, जिसके अध्यक्ष कौन थे? केसी नियोगी जी। जिसके अध्यक्ष कौन थे? केसी नियोगी जी थे। अगर हम बात करें तो अभी चल रहा है देश का कौन सा फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन चल रहा है, जिसके अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह जी हैं। और इसके अलावा बहुत सारे मेंबर्स भी हैं किसमें? फाइनेंस कमीशन में। फाइनेंस कमीशन का काम है, वित्त आयोग का काम है कि वो टैक्सेस का बंटवारा करता है, करों का डिस्ट्रीब्यूशन करता है केंद्र और राज्यों के बीच में, सेंटर और स्टेट के बीच में टैक्सेस का डिस्ट्रीब्यूशन करने का काम है किसका? फाइनेंस कमीशन का। तो ये एक संवैधानिक संस्था है। जबकि प्लानिंग कमीशन, योजना आयोग की बात करें तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं थी, संवैधानिक संस्था नहीं थी। चलो बहुत बढ़िया, नेक्स्ट आ रहा है अगला question, where is the headquarter of International Committee of the Red Cross? Red Cross की अंतर्राष्ट्रीय समिति का मुख्यालय किस देश में स्थित है? तो आईसीआरसी का मुख्यालय बताना है, International Committee of Red Cross का हेडक्वार्टर बताना है फटाक से। International Committee of Red Cross का हेडक्वार्टर बताना है आपको आईसीआरसी का। ऑप्शन है Dubai, UAE, Brussels, Belgium, Copenhagen, Denmark या फिर जेनेवा, स्विट्जरलैंड। तो International Committee for Red Cross का हेडक्वार्टर जो है किस कंट्री में लोकेटेड है? तो बिल्कुल आंसर आने लग गए हैं भाई, कहां पर लोकेटेड है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। और अगर मैं बात करूं आईसीआरसी की तो मुझे जल्दी से बता दो कि रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है? रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है? रेड क्रॉस हॉस्पिटल सुने होंगे जो मानव अधिकार के लिए काम कर रहे हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए काम कर रहे हैं। रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है? 8 मई को मनाया जाता है। आईसीआरसी अपने आप में इंपॉर्टेंट है, International Committee for Red Cross की, क्योंकि इसे 3 बार नोबेल पीस पुरस्कार दिया जा चुका है। ठीक है, पहली ऐसी संस्था है जिसे 3 बार नोबेल पीस पुरस्कार मिल चुका है। अगर मैं बात करूं 1917 का, 1944 का, 1963 का, 3 बार नोबेल पीस पुरस्कार विजेता है आईसीआरसी, इसलिए अपने आप में इंपॉर्टेंट है International Committee for Red Cross, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है?
जेनेवा स्विट्जरलैंड में। भाई आज 500 तो पहुंचाना ही है, फटाफट सेशन को क्या करते जाना है, शेयर करते जाना है। अगला क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर, which city is known as a Manchester of South India due to its extensive textile industry? Nickname आना ये तय है एक क्वेश्चन। व्यापक कपड़ा उद्योग के कारण किस शहर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया किस भारतीय राज्य को कहा जाता है? क्योंकि वहां पे बहुत ज्यादा जो है कपड़ा उद्योग है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री है। तो ऐसा कौन सा राज्य है जिसे मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया के तौर पर जाना जाता है? ऐसी कौन सी जगह है? तो किस सिटी को मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया कहा जाता है? तो बिल्कुल आंसर आने लग गया है, वो कौन सी है? यस पवन सर, बहुत बढ़िया, ठीक है। कौन सी है भाई? कोयम्बटूर है। कौन सी है? कोयम्बटूर है, ठीक है। अगर मैं बात करूं सिर्फ और सिर्फ पूछता अगर कि मैनचेस्टर ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, सिर्फ पूछता मैनचेस्टर ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, साउथ इंडिया नहीं लिखता, ठीक है, दक्षिण भारत नहीं लिखता, तो कौन सा हो जाता भाई? अहमदाबाद हो जाता। तो कौन सा हो जाता? अहमदाबाद हो जाता, ठीक है। तो निकनेम्स में से क्वेश्चन आना ये तय रहेगा। तो मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया किसे कहा जाता है भाई? कोयम्बटूर को कहा जाता है। फटाफट बता दो, टेक्सटाइल मिनिस्ट्री किसके पास है? कपड़ा मंत्रालय किसके पास है? तो कपड़ा मंत्रालय किसके पास है भाई? स्मृति ईरानी जी के पास है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, name the latest earth observation satellite launched by ISRO in 2020। 2020 में इसरो द्वारा प्रक्षेपित नवीनतम पृथ्वी अवलोकन उपग्रह का नाम बताना है आपको। हाल ही में जो इसरो ने 2020 में अपनी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट जो है वो लॉन्च की है, उसका नाम क्या है? ऑप्शन है E O S zero one, E O S X X, E O S I S या ई ओ एस ट्वेंटी। बहुत बढ़िया आंसर आने लग गया है। कौन सा आंसर है भाई? फर्स्ट वाला है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट 1, ठीक है। इस बार जो है नॉमेनक्लेचर नाम को क्या किया गया है? बदला गया है। तो क्या है? अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट 1 जो है इसरो ने लॉन्च की है 2020 में। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, the Atal innovation mission AIM has collaborated with which country to launch AIM Cyrus innovation programme 3.0? Atal innovation mission AIM ने किस देश के साथ AIM Cyrus innovation programme 3.0 launch किया है? तो हाल ही में जो है अटल इनोवेशन मिशन जो अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पर बनाया गया नीति आयोग के द्वारा, इसने जो है कोलैबोरेशन की है किसके साथ, किस कंट्री के साथ? एम साइरस इनोवेशन प्रोग्राम 3.0 के लिए। तो वो इंपॉर्टेंट है क्योंकि अटल इनोवेशन मिशन है। और अगर मैं बात करूं तो अटल बिहारी वाजपेयी जी की जो है बर्थ एनिवर्सरी भी जो है आने वाली 25 दिसंबर को मनाई जाती है। <clears throat> तो अटल इनोवेशन मिशन की बात करें तो एम साइरस इनोवेशन प्रोग्राम किस कंट्री के साथ लॉन्च किया गया है? तो वो कौन सी कंट्री है भाई? रशिया। कौन सी कंट्री है? रशिया। बहुत बढ़िया आंसर सही दे रहे हो सब लोग। अटल इनोवेशन मिशन जो है एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है, एक लॉन्चिंग प्रोग्राम है नीति आयोग के द्वारा रशिया के साथ, रशिया के साइरस इंस्टीट्यूट के साथ। फुल फॉर्म क्या है? Scientific international research institute in unique terrestrial station, ठीक है, जिसमें जो है रशिया के स्कूल चिल्ड्रन और इंडिया के स्कूल चिल्ड्रन को वर्चुअल प्रोग्राम के तहत क्या दी गई है? टेक्नोलॉजी से अवगत कराया गया था। तो एम साइरस इनोवेशन प्रोग्राम जो है अपने आप में एक इंपॉर्टेंट था, जो इंडिया के एम अटल इनोवेशन मिशन ने किसके साथ मिलकर किया था? रशिया के साथ मिलकर किया था। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, who has been appointed as the president of hockey India in 2020? 2020 में हॉकी इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट का नाम बताना है। तो पहली बार ऐसा हुआ है कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से अगर हम बात करें, पूर्वोत्तर राज्य से किसी को चुना गया है, तो प्रेसिडेंट बताने हैं हॉकी इंडिया के 2020 में किन्हें बनाया गया है। तो बिल्कुल जो है सब लोग सही आंसर देने लग गए हैं, बहुत बढ़िया। किन्हें बनाया गया है हॉकी इंडिया के नए प्रेसिडेंट? तो किन्हें बनाया गया है? ज्ञानेंद्रम निगोम्बम को। ठीक है, ज्ञानेंद्रम निगोम्बम को जो है हॉकी इंडिया का क्या बनाया गया है? प्रेसिडेंट बनाया गया है। Very good Archana ma'am, Palak ma'am, Anil sir, बहुत बढ़िया। पहले आंसर पढ़ते हो, फिर धीरे धीरे सब लोग आंसर देना चालू करते हो। दैट्स गुड, मतलब स्ट्रैटेजी क्लियर है। पहले साफ साफ जो है क्वेश्चन पढ़ना है, ऑप्शन को पढ़ना है अच्छे से, ठीक है, उसके बाद क्या करना है, आंसर करना है। Very good all of you. Next आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, which comic character has been chosen as the brand ambassador for the Namami Gange programme? Namami Gange programme के लिए किस कॉमिक चरित्र को ब्रांड एम्बेसडर चुना गया था? तो नमामि गंगे प्रोग्राम जो है गंगा को क्लीन करने का मिशन है। किस कॉमिक कैरेक्टर को उसका जो है ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, राजदूत बनाया गया है? मतलब हर जगह वो जा जाकर और हर जगह उसकी फोटोज जो है क्या की जाएंगी, उससे जो है इस प्रोग्राम को फैलाया जाएगा। तो वो कौन सा कॉमिक कैरेक्टर है भाई, कौन सा कॉमिक कैरेक्टर है? बहुत लोगों ने जो है बुक्स पढ़ी होंगी किसकी, चाचा चौधरी की। ठीक है, चाचा चौधरी जो है कॉमिक कैरेक्टर जिन्हें नमामि गंगे प्रोग्राम का क्या बनाया गया, एम्बेसडर बनाया गया। सेशन को शेयर करते जाना, आज तो 500 पहुंचाना ही है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, 45 क्वेश्चंस हो चुके हैं। फटाफट जो है अपना क्या शेयर करना है भाई, अपने शेयर करते जाना है, क्या स्कोर शेयर करते जाने हैं कि कितना जो है अभी तक सही हो गया और कितना गलत हो गया। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, where in India is the Tungnath temple situated? Bharat में तुंगनाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो आप देख रहे हो बहुत ही ब्यूटीफुल टेम्पल है जो हाईएस्ट एल्टीट्यूड पर बना हुआ है कहा जाता है, और जो है शिवजी भगवान को डेडिकेटेड है। तो तुंगनाथ टेम्पल जो है कहाँ पर लोकेटेड है? ठीक है, बहुत ही ब्यूटीफुल है और वो जगह भी बहुत ही ब्यूटीफुल है और वहां के लोग भी हमारे साथ जुड़े रहते हैं सेशंस में। तो तुंगनाथ टेम्पल जो है कहाँ पर लोकेटेड है? बिल्कुल कहाँ पर है, उत्तराखंड में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? उत्तराखंड में लोकेटेड है। बहुत जो है न्यूज में बना रहता है, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, where is the when is the national pollution control day observe? राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस कब मनाया जाता है? नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो पोल्यूशन की प्रॉब्लम जो है वो बहुत बढ़ती जा रही है। एयर क्वालिटी इंडेक्स दिल्ली का जो है वो बहुत बुरा होता जा रहा है, बहुत बुरा हाल है दिल्ली का। नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 12 फरवरी, 25 अक्टूबर, 2 दिसंबर या फिर 7 जुलाई। नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? बहुत बढ़िया, वेरी गुड, सबके आंसर आने लग गए। कब मनाया गया भाई? 2 दिसंबर को सेलिब्रेट किया गया। कब सेलिब्रेट किया गया? राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस 2 दिसंबर को मनाया गया। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Which state launches Parivartanam scheme for better livelihood of fishing community? मत्स्य पालन समुदाय की बेहतर आजीविका के लिए किस राज्य ने परिवर्तन योजना जो है वो शुरू की? परिवर्तनम स्कीम के बारे में बात की जा रही है, better livelihood of fishing community की बात हुई है। मत्स्य पालन में लगे हुए लोगों के समुदाय के बेहतरी के लिए जो है परिवर्तनम योजना स्टार्ट की है। तो ऐसा कौन सा राज्य है जिसने ये शुरुआत की है? तो ऑप्शन से आपको थोड़ा सा लॉजिक पता लग जाएगा कि फिशिंग जो है वो कहाँ पर हो रही है। तो परिवर्तनम योजना भाई किसने स्टार्ट की है?
केरला ने स्टार्ट किया। तो हाल ही में जो है साइक्लोन की वजह से केरला में जितनी भी फिशिंग एक्टिविटीज थी उसे क्या कर दिया गया है, रोक दिया गया है। तो परिवर्तनम योजना की शुरुआत भी किसने की, फिशिंग कम्युनिटी ने, क्योंकि केरला की अगर हम बात करें तो इसी वजह से इस योजना की शुरुआत की गई है। साइक्लोन्स वगैरह आ जाते हैं, इससे क्या होता है, बहुत ज्यादा लॉस होता है। कोविड की वजह से फिशिंग बिजनेस जो था वो ठप हो गया था, तो इन्हें जो है कहीं ना कहीं पैसा प्रोवाइड करने की जरूरत थी। इस वजह से केरला सरकार ने परिवर्तनम योजना की क्या की शुरुआत की। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Name the Indian diplomat elected to the UN Advisory Committee on Administrative and Budgetary Question. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा। प्रशासनिक और बजटीय प्रश्नों पर यूएन सलाहकार समिति के लिए चुनी गई पहली भारतीय राजनयिका का नाम बताना था आपको। तो इंडियन डिप्लोमेट का नाम बताना है जो UN Advisory Committee on Administrative and Budgetary Questions के लिए चुनी गई हैं। तो प्रशा इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंटेशन करेंगी। कौन सी ऐसी इंडियन डिप्लोमेट है जिन्हें जो है इंडियन डिप्लोमेट इलेक्ट किया गया है यूएन एडवाइजरी कमेटी के द्वारा? तो ऑप्शन है पीके मिश्रा, अंशुला कांत, गीता गोपीनाथ या फिर विदिशा मैत्रा। तो बिल्कुल सही आंसर आने लग गए सबके। किन्हें बनाया गया? विदिशा मैत्रा को बनाया गया। किन्हें बनाया गया भाई? विदिशा मैत्रा को बनाया गया। अंशुला कांत जी जो है वर्ल्ड बैंक ग्रुप से रिलेटेड है। अगर मैं बात करूं गीता गोपीनाथन जी जो है आईएमएफ से रिलेटेड है। पीके मिश्रा जी कौन है ये कमेंट बॉक्स में लिखकर कोई मुझे बता दो। पीके मिश्रा जी जो है वो कौन है? ठीक है, बनाया किसे गया है? इंडियन डिप्लोमेट इलेक्ट किया गया। प्रशासनिक और बजटीय प्रश्नों पर इंडिया की तरफ से जो रिप्रेजेंटेशन करेंगी वो कौन है? विदिशा मैत्रा, जिन्हें आप स्क्रीन पर देख सकते हो। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, the Kalam programme for intellectual property literacy and awareness that is Kapila campaign is being implemented by which ministry? ठीक है, बौद्धिक संपदा साक्षरता और जागरूकता अभियान के लिए कलाम कार्यक्रम किस मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा है? तो कलाम कैंपेन की बात की गई है, कपिला कैंपेन की बात की गई है, जिसका फुल फॉर्म क्या है? Kalam programme for intellectual property literacy. अब बता दो ना, एवरीथिंग इज ओके, अब सब कुछ सही है। तो आपको बताना है कि एजुकेशन मिनिस्टर कौन है, ठीक है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। न-, अगर मैं बात करूं तो उन्हें एक अवार्ड भी दिया गया है, उन्हें एक अवार्ड से भी नवाजा गया है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Mahatma Gandhi Setu bridge is in which state of India? Mahatma Gandhi Setu पुल जो है भारत के किस राज्य में है? तो फटाफट आंसर बताना, थोड़ा सा जो है बफरिंग हो गया होगा, सॉरी फॉर दैट। आप सब कुछ ओके है ना, एवरीथिंग इज ओके। बहुत बढ़िया, सौरभ सर ने बता दिया भाई, सौरभ सर ने बता दिया पीके मिश्रा जी कौन है? Principal secretary to the prime minister. बहुत बढ़िया, very good, principal secretary to the prime minister, okay. चलो, तो ब्रिज महात्मा गांधी सेतु जो है किस इंडियन स्टेट पे बना हुआ है? देखो बहुत इंपॉर्टेंट है महात्मा गांधी सेतु ब्रिज, न्यूज में खूब बना रहता है। तो महात्मा गांधी सेतु पुल जो है कहाँ पर बना हुआ है? तो कहाँ पर बना हुआ है भाई? बिहार में बना हुआ है। बिहार के निवासी पता होगा उन लोगों को कि महात्मा गांधी सेतु ब्रिज जो है कहाँ पर बना हुआ है भाई? बिहार में बना हुआ है। अगला क्वेश्चन आ रहा है, अगर मैं बात करूं तो महात्मा गांधी सेतु ऐप जो है वो गंगा रिवर पर बना हुआ है। कहाँ पर? बिहार में, जो कनेक्ट करता है पटना को हाजीपुर से, जो कनेक्ट करता है पटना को किससे? हाजीपुर से कनेक्ट करता है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Akkitham Achuthan Namboothiri has passed away. He was well known poet in which language? Akkitham Achuthan Namboothiri ji का हाल ही में निधन हो गया था। वे किस भाषा के जाने माने कवि थे? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा है, ये ने भी बहुत सारे अवार्ड्स दिए गए हैं। अक्कितम अच्युतम नंबूदरी जी ये वेल नोन पोएट थे, किस जो है लैंग्वेज के? देखो ऑप्शन है मलयालम, ओडिया, कन्नड़ या फिर बंगाली। ठीक है, जो ऐसे क्वेश्चन है इसमें क्या होता है, कंफ्यूजन होता है। अगर एग्जैक्ट पता हो एग्जामिनेशन में तभी अटेम्प्ट करना, नहीं तो क्या कर देना, स्किप कर देना। अच्युतम अच्युतम नंबूदरी जी जो है वो किस भाषा के जो है जाने माने कवि थे? तो ध्यान रखना किस भाषा के थे, मलयालम के। किस भाषा के थे? मलयालम के थे। ठीक है, तो मलयालम पोएट थे अच्युतम अच्युतम नंबूदरी जी, जिन्हें फिफ्टी फिफ्थ ठीक है, फिफ्टी फिफ्थ नंबर का क्या दिया गया था, ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था जून 2020 में। तो पंच, अगर मैं बात करूं फिफ्टी फाइव नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया था 2020 में, उनका क्या हो गया था, हाल ही में निधन हो गया है। उनका क्या हो गया, हाल ही में निधन हो गया। तो मलयालम पोएट थे, इसे ध्यान रखना। तो जो भी लोग जो है हमारे साथ बफरिंग की वजह से डिस्कनेक्ट हो गए, फटाफट कहाँ जाना है भाई, कमेंट बॉक्स में आ जाना है। तो हम पचास से ज्यादा क्वेश्चन कर चुके हैं, अभी तक कितने गलत हुए अप्रोक्सीमेटली आपके माइंड में होगा, तो अपने स्कोर्स काउंट करते जाना। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Name the chairman and managing director of NTPC whose term has been extended till July 2025. NTPC Limited के सीएमडी का नाम बताइए जिनका कार्यकाल जुलाई 2025 तक बढ़ा दिया गया है। तो National Thermal Power Corporation of India के सीएमडी का नाम आपको बताना है जिनका कार्यकाल जुलाई 2025 तक बढ़ाया गया है। तो बहुत ज्यादा टेन्योर जो है बढ़ाया गया है। ऑप्शन है संजीव पुरी, गुरदीप सिंह, शशि शंकर या फिर दिनेश शराफ। ठीक है, बहुत बढ़िया आंसर आने लग गए हैं। नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन जो एनटीपीसी महारत्न कंपनी की तरह काम करती है, इनके सीएमडी कौन है? गुरदीप सिंह जी, <clears throat> जिनका कार्यकाल 2025 तक क्या कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है। 75 क्वेश्चंस होंगे किरण मैम आज। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, which country has been elected as the president of the International Solar Alliance? किस देश को अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन गठबंधन आईएस के रूप में जो है चुना गया है? तो आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस के बारे में बात की गई है। तो किस देश को जो है प्रेसिडेंट बनाया गया है इंटरनेशनल सोलर अलायंस का? तो बिल्कुल प्रेसिडेंट कौन बना है? इंडिया, और वाइस प्रेसिडेंट के तौर पर कौन काम करेगा? फ्रांस काम करेगा। ठीक है, तो दो सालों के लिए जो है इंडिया को इंटरनेशनल सोलर अलायंस का प्रेसिडेंट बनाया गया है। और इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहां पर है? गुरुग्राम हरियाणा में लोकेटेड है। कहां पर है? गुरुग्राम, जो गुड़गांव का नया नाम है गुरुग्राम। नेक्स्ट आ रहा है fifty fifth question, where is the headquarter of international United Nation Office for Disaster Risk Reduction, that is UNDRR based? आपदा जोखिम न्यूनीकरण यूएनडीआरआर के लिए संयुक्त राज्य राष्ट्र का कार्यालय कहां पर स्थित है? तो आपको बताना है कि United Nation Office for Disaster Risk Reduction जो यूएनडीआरआर है इसका हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है। तो अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि डिजास्टर जो आपदा आती है उसके जोखिम को जो है कम करने का ये काम करता है। जैसे हमारे देश में नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्सेस होती है, वैसे ही इंटरनेशनल लेवल पर United Nation Office for Disaster Risk Reduction काम करता है, जिसका हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है भाई? जेनेवा स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है next question, Brahma Kamal is the state flower of which state of India? Brahma Kamal Bharat के किस राज्य का राजकीय फूल है? तो बहुत सारे लोग जो हैं व्हाट्सएप पे स्टेटस पढ़ते होंगे, व्हाट्सएप पे मैसेजेस आते होंगे कि ब्रह्म कमल के दर्शन करने चाहिए, बहुत ही शुभ होता है। तो ब्रह्म कमल जो है भाई वो एक स्टेट फ्लावर है किस राज्य का? ब्रह्म कमल भारत के किस राज्य का राजकीय फूल है? तो ब्रह्म कमल कहाँ का है भाई? उत्तराखंड का है, तो बहुत ही ब्यूटीफुल सिटी है, तो वहीं का ही होगा, ठीक है। ब्रह्म कमल कहाँ का है? उत्तराखंड का है। उत्तराखंड स्टेट अपने आप में बहुत ही ब्यूटीफुल है, ठीक। इसके अलावा जो भी लोग जहां जहां से भी हमारे साथ जुड़े रहते हो, अपने स्टेट का भाई आपको स्टेट फ्लावर पता होना चाहिए, अपने स्टेट का स्टेट फ्लावर, स्टेट एनिमल, ये सब आपको क्या होने चाहिए, पता होने चाहिए बिल्कुल, क्योंकि ये सारे जो क्वेश्चन है वो आपके स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, World Ocean Day occurs every year on which day? विश्व महासागरीय दिवस जो है कब मनाया जाता है? वर्ल्ड ओशन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है हर साल? विश्व महासागरीय दिवस कब मनाया जाता है? ठीक है, ऑप्शन है 22 मार्च, 14 नवंबर, 8 जून की 29 अगस्त। तो वर्ल्ड ओशन डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? ध्यान रखना 8 जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है भाई? 8 जून को मनाया जाता है। 22 मार्च को तो जल दिवस मनाया जाता है, 22 मार्च को तो जल दिवस मनाया जाता है, ठीक है। 8 जून को जो है वर्ल्ड ओशन डे मनाया जाता है। जल्दी से बता दो कितने ओशन हैं, कितने ओशंस हैं, कितने जो है महासागर हैं, how many oceans are there. मुझे पता है बहुत लोगों को कंफ्यूजन होगा कितने ओशंस हैं, जल्दी से बता दो कमेंट बॉक्स में लिखकर। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, in Indian economy which of the following is known as narrow money. भारतीय अर्थव्यवस्था में जो है किसे संकीर्ण धन भी कहा जाता है? बहुत क्वेश्चन पूछा गया है एसएससी और रेलवेज के एग्जामिनेशन में। भारतीय अर्थव्यवस्था में इंडियन इकोनॉमी में नैरो मनी किसे कहा जाता है, संकीर्ण धन किसे कहा जाता है? बहुत बढ़िया, ठीक है। इंडियन इकोनॉमी में नैरो मनी किसे कहा जाता है? तो बिल्कुल आंसर आने लग गए, किसे कहा जाता है भाई? M1 को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? M1 को, क्योंकि इसकी लिक्विडिटी बहुत ज्यादा होती है, इसे तुरंत खर्च करके हम कोई भी वस्तु खरीद सकते हैं, इसलिए M1 को नैरो मनी कहा जाता है। जो हमारे हाथों में पैसा, खातों में पैसा होता है, उसे M1 कहा जाता है। और M3 को कौन सी मनी कहा जाता है भाई? ब्रॉड मनी कहा जाता है। M3 को कौन सी मनी कहा जाता है? ब्रॉड मनी कहा जाता है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, Comptroller and Auditor General of India is appointed by. Comptroller और ऑडिटर जनरल भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? कॉम्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल को अपॉइंट कौन करता है? भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो होते हैं उनकी नियुक्ति जो है कौन करता है? ऑप्शन है प्राइम मिनिस्टर, लोकसभा, प्रेसिडेंट या फिर फाइनेंस मिनिस्टर। ठीक है, तो आपको बताना है कि भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो है उनकी नियुक्ति कौन करता है। और क्या क्या बताओगे कमेंट बॉक्स में? देश के सीएजी कौन है, कॉम्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल का नाम, संविधान के कौन से आर्टिकल में सीएजी के बारे में लिखा हुआ है, संविधान के कौन से आर्टिकल में कॉम्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के बारे में लिखा हुआ है। तो भाई मेरे एसएससी और रेलवे के होनहारों, आपको पता ही होना चाहिए ये बात। कॉम्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की नियुक्ति कौन करता है भाई? प्रेसिडेंट करते हैं। कौन करते हैं? प्रेसिडेंट करते हैं। देश के सीएजी का नाम फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है।
और संविधान के कौन से आर्टिकल में सीएजी के बारे में लिखा हुआ है ये भी बताओगे। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, which bank has announced that it will launch a loan product known as the Safal for the organic cotton growers. किस बैंक ने घोषणा की है कि वह जैविक कपास उत्पादकों के लिए ऋण उत्पाद सफल लॉन्च करेगा? तो कौन से बैंक ने यह घोषणा कर दी है कि एक लोन प्रोडक्ट उसने निकाला है कौन से नाम का? सफल नाम का। कौन से नाम का? सफल नाम का, जो जैविक कपास के उत्पादकों के लिए जो है लाभदायी होगा, जो ऑर्गेनिक कॉटन ग्रो कर रहे हैं ऐसे किसानों के लिए जो है ये इंपॉर्टेंट रहेगा, जिससे आसानी से ये लोग जो है जैविक कपास को ग्रो करने के लिए क्या ले पाएंगे, लोन ले पाएंगे। तो कौन से बैंक ने शुरुआत की है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने सफल लोन प्रोडक्ट की शुरुआत की है। और अगर मैं बात करूं सफल का फुल फॉर्म है safe and fast agriculture loan. Safe and fast agriculture loan, जो ऑर्गेनिक कॉटन ग्रोअर्स है वो आसानी से बिना अगर उनकी कोई क्रेडिट हिस्ट्री भी है तो आसानी से जो है क्या ले सकते हैं, लोन ले सकते हैं एसबीआई से। बहुत बढ़िया, पांच ओशियंस हैं। कितने ओशियंस है? पांच ओशियंस है। बहुत बढ़िया। सेवन क्या है? कॉन्टिनेंट्स है, तो सात समंदर पार वाला गाना का याद करके गलती नहीं करनी है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, International Fund for Agriculture Development is based in which country? कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष जो है किस देश में आधारित है? तो आपको बताना है आईएफएडी का मुख्यालय कहां पर लोकेटेड है, International Fund for Agriculture Development का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है। हमने बात की है जितनी भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड संस्थाएं हैं, जितनी भी कृषि से रिलेटेड संस्थाएं हैं, सबका हेडक्वार्टर कहां पर है भाई? रोम इटली में है। ठीक है, सबका हेडक्वार्टर रोम इटली में है, चाहे वो International Fund for Agriculture Development हो, चाहे वो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे वो इस बार के नोबेल पीस प्राइज विजेता वर्ल्ड फूड प्रोग्राम हो, सबका हेडक्वार्टर कहां पर है? रोम इटली में। तो ध्यान रखना जितनी भी फूड एग्रीकल्चर से रिलेटेड संस्थाएं हैं उन सबका हेडक्वार्टर कहां पर है? रोम इटली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, Name the Indian company which has emerged as the top solar power developer in the world in 2019. उस भारतीय कंपनी का नाम बताइए जो 2019 में दुनिया के शीर्ष सौर ऊर्जा डेवलपर के रूप में उभरी है। तो आपको बताना है कि 2019 की जो रिपोर्ट आई है उसमें से टॉप सोलर पावर डेवलपर कौन है वर्ल्ड में, कौन सी इंडियन कंपनी है, उस भारतीय कंपनी का नाम बताना है जो दुनिया के शीर्ष स्थान पर है सौर ऊर्जा को निर्यात करने के केस में। ठीक है, सौर ऊर्जा को डेवलप कर रही है, सॉरी डेवलपर है, ऐसी कौन सी कंपनी है? ऑप्शन है सुजलॉन, अजोर पावर, रिलायंस पावर या फिर अडानी ग्रीन एनर्जी। तो बिल्कुल सही, वो कौन है? अडानी ग्रुप है। कौन सा है? अडानी ग्रीन एनर्जी है, जो इंडियन कंपनी बनी है जिसने सबसे ज्यादा सोलर पावर डेवलप की है वर्ल्ड में 2019 में। बहुत बढ़िया, ठीक है ना। 500 से ज्यादा लोग जो कनेक्ट हो चुके हैं हमारे साथ, सब लोग जो है कमेंट बॉक्स में आंसर्स देते जाओगे, फटाफट सेशन को शेयर करते जाना है और लाइक करते जाना है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन, सिल्वर फाइबर रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? भाई क्वेश्चन आएगा ही आएगा एक रेवोल्यूशन में से, ये बात गांठ बांध लेना। सिल्वर फाइबर क्रांति किससे संबंधित है, किसके उत्पादन से संबंधित है? Silver fibre revolution is related with silver fibre क्रांति किससे संबंधित है? ऑप्शन है जूट प्रोडक्शन, कॉटन, लेदर या फिर फर्टिलाइजर। तो बिल्कुल आंसर आने लग गए हैं। सिल्वर फाइबर रेवोल्यूशन किससे संबंधित है भाई? कॉटन के प्रोडक्शन से संबंधित है।
जूट के प्रोडक्शन की अगर मैं बात करूँ, जूट के प्रोडक्शन की अगर मैं बात करूँ, लेदर प्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो कौन सा रेवोल्यूशन है भाई? ब्राउन रेवोल्यूशन है। फर्टिलाइजर प्रोडक्शन की बात करें तो कौन सा रेवोल्यूशन है भाई? ग्रे रेवोल्यूशन है। अब मुझे जूट प्रोडक्शन कौन बताएगा? जूट प्रोडक्शन जो है वो किससे संबंधित है? ठीक है ना, जूट प्रोडक्शन के बारे में बात बतानी है आपको कि अगर मैं बात करूँ तो जूट प्रोडक्शन से कौन सा रेवोल्यूशन जो है संबंधित है। तो सिल्वर फाइबर तो किससे संबंधित है भाई? कॉटन प्रोडक्शन से। और अगर सिर्फ सिल्वर पूछा जाए, सिल्वर जो है, सिल्वर रेवोल्यूशन किससे संबंधित है, तो वो सारे के सारे पोल्ट्री प्रोडक्ट से संबंधित है, चाहे वो एग ही क्यों ना हो गया, तो सारे के सारे पोल्ट्री प्रोडक्ट से संबंधित है कौन सा? सिल्वर। जूट प्रोडक्शन से कौन सा रेवोल्यूशन जो है संबंधित है, कौन से कलर का रेवोल्यूशन जूट प्रोडक्शन से संबंधित है, फटाफट बता दो। ओके, बहुत बढ़िया, दीपक सर ने आंसर बता दिया है, very good. Rana Singh Rajput sir, Ramu Singh, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई। सब लोग जो आंसर बताते जा रहे हो, सब लोग कमेंट बॉक्स भी देखते जाना। सब लोग जो है भाई मेरे एसएससी, रेलवे और बैंकों के होनहार जो है बहुत इंटेलिजेंट हो गए हैं, ठीक है ना, सारी इन्फॉर्मेशन जो है शेयर करते जाते हैं। वेल डन एवरीबडी। चलो जल्दी से बता दो, जूट प्रोडक्शन जो है, जूट प्रोडक्शन जो है उसके लिए कौन सा रेवोल्यूशन है, ठीक है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, which of the following organisation release a report title poverty and shared prosperity 2020 reversal of the fortune. निम्नलिखित में से किस संगठन ने एक रिपोर्ट जारी की जिसका शीर्षक था गरीबी और साझा समृद्धि भाग्य के उत्क्रमण। ठीक है, गरीबी और साझा समृद्धि, पॉवर्टी एंड शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी जो है ये रिपोर्ट किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा रिलीज की गई है? ऑप्शन है आपके पास एडीबी, डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड बैंक या फिर आईएमएफ। तो poverty and shared prosperity reversal of the future, गरीबी और साझा समृद्धि भाग्य के उत्क्रमण, ये रिपोर्ट जो है किसके द्वारा निकाली गई है? तो ये रिपोर्ट निकाली है किसने भाई? वर्ल्ड बैंक ग्रुप ने। किसने निकाली है? वर्ल्ड बैंक ग्रुप ने। और वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है? वॉशिंगटन डीसी में है। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है? वॉशिंगटन डीसी में है। दीप सर अब नहीं हो रही है बफरिंग, एक बार चेक कर लो। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है भाई? वॉशिंगटन डीसी में लोकेटेड है। आईएमएफ का हेडक्वार्टर भी कहां पर है? वॉशिंगटन डीसी में ही है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहां पर है? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। और एशियन डेवलपमेंट बैंक का कहां पर है? मनीला फिलीपींस में है। ठीक है, तो ध्यान रखना poverty and shared prosperity report कौन निकालता है? वर्ल्ड बैंक ने इस रिपोर्ट को क्या किया, जारी किया। Neha ma'am very good morning भाई, क्या हो गया, थोड़ा सा लेट हो गया तो पुराना सेशन जो है क्वेश्चन एक बार चेक कर लेना। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, ठीक है, नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, लेकिन उससे पहले ये ध्यान रखना कि ये कहा गया इस रिपोर्ट में कि 150 मिलियन जो लोग हैं वो एक्सट्रीम पॉवर्टी में जाएंगे, सबसे ज्यादा गरीबी में जाएंगे 2021 के अंत तक कोविड 19 की वजह से। कितने लोगों की बात हुई थी? 150 मिलियन जो लोग जो है वो गरीबी की तरफ जो है जाएंगे। इस रिपोर्ट में ये कहा गया था वर्ल्ड बैंक के द्वारा 2021 के अंत तक कोविड 19 पैंडेमिक की वजह से। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Name the Prime Minister of New Zealand who was been elected for the second term in the parliamentary election recently. New Zealand के प्रधानमंत्री का नाम बताइए जिनको हाल ही में जो है संसदीय चुनाव में दूसरी बार चुना गया है। तो आपको प्राइम मिनिस्टर बताना है न्यूजीलैंड के कौन है जिन्हें सेकेंड टर्म के लिए चुन लिया गया है। तो ऑप्शन है Jacinda Ardern, Justin Trudeau, Franklin Bainimarama या फिर स्कॉट मॉरिसन। तो प्राइम मिनिस्टर बताने हैं न्यूजीलैंड के जिन्हें जो है दूसरे टर्म के लिए इलेक्ट किया गया है। बिल्कुल आंसर जो है सही आने लग गए। कौन है भाई? जैकिंडा आर्डन है। कौन है? जैकिंडा आर्डन है न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर जिन्हें जो है दूसरे सत्र के लिए भी चुना गया है इलेक्शंस में हाल ही में। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Who has been appointed by the Indian Bank Association as the new chairman for the 2020-21 session? भारतीय बैंक संघ आईबीए के 2020-21 सत्र के लिए नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इंडियन बैंक एसोसिएशन के बारे में बात हो रही है, आईबीए के बारे में बात हो रही है, जो बैंकों को पूरी तरीके से क्या कर रहा है, कंट्रोल करता है। इंडियन बैंक एसोसिएशन के नए चेयरमैन किन्हें बनाया गया है? अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंडियन बैंक एसोसिएशन के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है किन्हें? राजकिरण राय जी को, जो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के क्या सीएमडी, राजकिरण राय जी को चुना गया है। दिनेश कुमार खारा जी जो है एसबीआई के हैं, नाम से पता चल गया होगा, ठीक है। दिनेश कुमार खारा जी कौन है? एसबीआई के चेयरमैन है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। Who is the author of the book The Battle of Belonging? Battle of Belonging पुस्तक के लेखक कौन है? तो बहुत इंपॉर्टेंट रही है ये book the battle of belonging. इस पुस्तक के लेखक कौन है? आपको ऑथर का नाम बताना है। ऑप्शन है शशि थरूर, सुब्रमण्यम स्वामी, सचिन पायलट या फिर पी चिदम्बरम जी। तो बैटल ऑफ बिलोंगिंग बुक जो है इसके ऑथर कौन है भाई? शशि थरूर जी है, जिनकी अंग्रेजी बहुत ही अच्छी है, जिनकी इंग्लिश बहुत ही अच्छी है। उनकी स्पीच सुन के जो है इंग्लिश के बहुत सारे वर्ड जो है वो मिल जाते हैं, ठीक है। तो बैटल ऑफ बिलोंगिंग बुक किसने लिखी है भाई? शशि थरूर जी ने लिखी है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड एवरीवन, बहुत बढ़िया। सौरभ सर, कान्हा नायक, संगीता मैम जुड़ गई हैं, Shivam sir, Rajay, Abhishek sir, Radhe, Archana ma'am, Mudit sir, okay, Palak, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, साधना मैम, आर रवि, चेता। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Doctor Salim Ali national park is located in which state of India? Doctor Salim Ali राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? सोच समझकर आंसर देना है। डॉक्टर सलीम अली नेशनल पार्क के बारे में बात हो रही है, सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बात हो रही है, कहां पर लोकेटेड है? गोवा में, ओडिशा में, त्रिपुरा में, मणिपुर में कि जम्मू एंड कश्मीर में? सलीम अली नेशनल पार्क के बारे में बात हो रही है, राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बात हो रही है, ठीक है ना। सलीम अली नेशनल बारे में बात हो रही है। किरण मैम वो सबका कमेंट ही लेट आ रहा है, ठीक है। सलीम अली नेशनल पार्क जो है कहाँ पर लोकेटेड है भाई? जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है, ठीक है। अगर मैं बात करूं सलीम अली बर्ड सेंचुरी पूछा जाएगा, अगर अगर सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य पूछा जाएगा तो वो कहाँ पर लोकेटेड है भाई? गोवा में। कहाँ पर लोकेटेड है? गोवा में लोकेटेड है सलीम अली बर्ड सेंचुरी के बारे में अगर बात होगी। वैसे सलीम अली नेशनल पार्क कहाँ पर लोकेटेड है? जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Where is the headquarter of International Weight Lifting Federation? ये तो हमने कर लिया था अभी। भारतोलन महासंघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो भाई कहाँ पर लोकेटेड था? बुडापेस्ट हंगरी में लोकेटेड था, ठीक है ना। कहाँ पर लोकेटेड था? बुडापेस्ट हंगरी में लोकेटेड था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। Which city is known as the city of chillies? किस शहर को मिर्चों का शहर कहा जाता है? ठीक है, which city is known as the city of chillies? मिर्च का शहर किसे कहा जाता है? ऑप्शन है मालडा, मैसूर, वडोदरा या फिर गुंटूर। तो सिटी ऑफ चिलीज किसे कहा जाता है? तो भाई सिटी ऑफ चिलीज किसे कहा जाता है? गुंटूर को कहा जाता है, ठीक है ना, गुंटूर को कहा जाता है। केरला ऑप्शन में ही नहीं है। सिटी ऑफ चिलीज किसे कहा जाता है? गुंटूर को। गुंटूर कहां पर लोकेटेड है ये बताओगे कमेंट बॉक्स में लिखकर। गुंटूर कहां पर लोकेटेड है ये बताओगे कमेंट बॉक्स में लिखकर, ठीक है ना। गुंटूर कहां पर लोकेटेड है ये कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे। अगला question, Nathula pass is located in which state? Nathula दर्रा किस राज्य में स्थित है? एक दर्रे में से क्वेश्चन आएगा, एक पास में से क्वेश्चन आएगा। नाथुला पास किस जो है राज्य में स्थित है? नाथुला पास, नाथुला दर्रा जो है किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है जम्मू एंड कश्मीर, उत्तराखंड, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश या फिर इनमें से कोई भी नहीं। नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? फटाफट आंसर बताना है भाई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, एवरीवन वेरी गुड भाई, शाबाशी देते जाओ अपने आप को। नाथुला पास कहाँ पर लोकेटेड है? सिक्किम में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? सिक्किम में लोकेटेड है। नेक्स्ट आ रहा है अगला क्वेश्चन, रानी की वाव और the queen stepwell is located in which of these of the following states? Rani ki Vav या रानी का स्टेपवेल इनमें से किस राज्य में स्थित है? तो रानी की वाव की जो है ये एक विश्व सांस्कृतिक धरोहर भी है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी लिस्टेड है यूनेस्को की तरफ से। और रानी की वाव की जो फोटो है वो सौ रुपए के नोट के पीछे भी बना हुआ है रानी की वाव या क्वीन स्टेपवेल। रानी की वाव जगह जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? तो बिल्कुल कहाँ पर लोकेटेड है? गुजरात में लोकेटेड है। और कौन से नोट के पीछे छपा हुआ है भाई? सौ के नोट के पीछे छपा हुआ है, नए वाला जो सौ का नोट है। रानी की वाव जो है कहाँ पर लोकेटेड है? गुजरात में। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, who has been appointed as a new chairperson of TRAI, Telecom Regulatory Authority of India के नए चेयरपर्सन किन्हें बनाया गया है? तो क्वेश्चन जो है एग्जामिनेशन में भी आ चुका है अभी फिलहाल में ही। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? TRAI Telecom Regulatory Authority of India का जो है नए चेयरपर्सन किन्हें बनाया गया है? तो बिल्कुल सही आंसर आने लगे भाई, किन्हें बनाया गया है? पीडी वाघेला जी को बनाया गया है। गुंटूर आंध्र प्रदेश में बहुत बढ़िया, किन्हें बनाया गया है? पीडी वाघेला जी को बनाया गया है Telecom Regulatory Authority of India का नया chairperson. Next question, Orang National Park कहाँ पर लोकेटेड है? ओरंग राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है भाई? 600 से ज्यादा लोग हमारे साथ जुड़ चुके हो तो 600 के 600 कमेंट्स भी आने चाहिए और फटाफट सेशन को क्या करते जाना है, शेयर और लाइक करते जाना है। ओरंग नेशनल पार्क कहाँ पर लोकेटेड है? ओरंग राष्ट्रीय उद्यान जो है कहाँ पर स्थित है? ठीक है, ओरंग भी है, मानस भी है वहां पर, तो कहाँ पर लोकेटेड है? आंध्र प्रदेश, असम, मिजोरम की हरियाणा। तो नेशनल पार्क अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय उद्यान। ओरंग नेशनल पार्क कहाँ पर लोकेटेड है? असम में लोकेटेड है। बहुत बढ़िया, very good Durgesh sir, Angad sir, Rahul sir, Deepak, Gyanendra.
ज्ञानचंद्र भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, गंगापाल सर भी अब आंसर देने लग गए। गंगापाल सर बिल्कुल जो है आज हम संडे को रिवीजन करते हैं, इसके अलावा बाकी डेज में हमारी नॉर्मल current affairs और एमसीक्यूज की क्लासेस चलती रहती है, जिससे आपका क्या होता रहेगा, रिवीजन बिल्कुल होता रहेगा। Next question, last question, where is the M Chinnaswamy international cricket stadium located? M Chinnaswamy अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम कहां पर स्थित है? ठीक है, तो ये जो है कैसा क्वेश्चन है, दुखदाई वाला क्वेश्चन है, अगर याद होगा तो। चिन्नास्वामी इंटरनेशनल स्टेडियम कहां पर लोकेटेड है? ऑप्शन है नवी मुंबई, चेन्नई, पुणे या फिर इनमें से कोई भी नहीं। सोच समझ कर आंसर देना है, ठीक है, खराब लॉजिक, दुखदाई लॉजिक नहीं लगना चाहिए। चिन्नास्वामी इंटरनेशनल स्टेडियम जो है क्रिकेट स्टेडियम है, कहां पर लोकेटेड है? तो बिल्कुल इनमें से कोई भी नहीं आंसर, क्योंकि कहां पर लोकेटेड है, बेंगलुरु कर्नाटका में लोकेटेड है। तो इस जो है दुखदाई क्वेश्चन के साथ जो है अपने सेशन को यहीं पे एंड करेंगे। जो लोग अभी तक मेरे जो है टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हुए हैं, सिलेक्शन विद चांदनी के नाम से आप टेलीग्राम पे सर्च कर सकते हो, या फिर G A Mahendra's live pan India के टेलीग्राम चैनल पर जुड़कर जो है हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हो। सारे पीडीएफ कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स जो है वो इसमें मैं शेयर करती जाती हूँ। अगर मैं बात करूँ तो भाई आज एनटीपीसी, आरआरबी एनटीपीसी, रेलवे एनटीपीसी जो है उसकी 10 आर की मैराथन है जो सुबह 8 बजे से चालू हो जाएगी और शाम को 6 बजे तक चलेगी, जिसमें आपको maths, reasoning, science, geography, polity और हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स के जो है दो-दो घंटे के जो है पूरे लेक्चर्स मिलेंगे। तो बिल्कुल आपको अब रिवीजन करना है, क्योंकि 28 तारीख से अगर मैं बात करूं तो आरआरबी एनटीपीसी का एग्जामिनेशन भी क्या होने वाले हैं, स्टार्ट होने वाले, जो मार्च तक चलने वाले हैं। तो बिल्कुल सुबह 8 बजे से लेकर शाम में 6 बजे तक Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर 10 आर की मैराथन चलने वाली है आरआरबी। तो अपना रिविजन जो है बिल्कुल करना है, आज पूरे दिन भर रिवीजन करना है सारे के सारे सब्जेक्ट्स में, जिससे आरआरबी में कोई चूक ना हो जाए, रेलवे के एग्जामिनेशन में कोई चूक ना हो जाए। तो भाई ऑल द वेरी बेस्ट है जिन उन लोगों को जिन्होंने आरआरबी का एग्जामिनेशन के फॉर्म फिल किए। तो आपको पता है करोड़ों की संख्या में जो है फॉर्म आए हैं, तो अपनी तैयारी को बिल्कुल क्या रखना है, अप टू डेट रखना है हमें। आज के सेशन को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you very much to all of you, जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े रहे, जो नए कैंडिडेट्स हमारे साथ जुड़े हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, जिससे कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। जाते जाते सेशन को लाइक करते जाइएगा और अपने संडे को बढ़िया तरीके से एंजॉय करिएगा। Thank you very much to all of you. कल मिलेंगे, लेकिन उससे पहले रात में 12 बजे मिलेंगे और फिर कल मिलेंगे सुबह 6:30 बजे हमारे current affairs एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए सब लोग अपना ध्यान रखना, अपने और अपने परिवार का ध्यान रखना। Have a very nice day to all of you. Happy Sunday. बढ़िया से अपने संडे को एंजॉय करना।